Everyone, in this lecture we are going to cover the Indian mapping, ठीक है। Again it is a nightmare, क्योंकि nightmare को ही मैं कवर कर रहा हूँ और इन टॉपिक से आई एम गेटिंग मैसेजेस यार कि इनसे फोमो हो रहा है, फोमो से अपना आपका कॉन्फिडेंस डाउन हो रहा है, अंडर परफॉर्म कर रहे हो, ठीक है, एग्जाम स्किप करने का मन कर रहा है, and blah and blah and blah, okay. But don't worry, हम लोग INDIAN Mapping को कॉम्प्रहेंसिव वे में कवर करेंगे and I can assure you, ठीक है, कि आपको ज़्यादा रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जो मैं जिस तरीके से मैं यहाँ पे याद कराऊंगा आपको उस तरीके से याद करना है, because I will give you a mental memory, ठीक है। एक आपको मेंटल मैप मैं दे दूंगा एंड उसी मेंटल मैप को आप दो चार बार रिवाइज करोगे, things will be easier for you, ठीक है। Now I give you an overview कि क्या कवर करेंगे। जितने भी इंडिया में लेक्स हैं जो इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है, ऐसे तो, ऐसे तो कितने सारे 75 तो रामसर साइट ही है यार, ठीक है, लेकिन जो इंपॉर्टेंट लेक्स हैं उनके बारे में बात कर लेंगे। देन विल टॉक अबाउट कि what is the physiography of India, इसके बारे में एक आइडिया लेंगे कि इंडिया का फिजियोग्राफिक मतलब क्या, कि फिजिकल स्ट्रक्चर किस तरीके से डिवाइड किया हुआ है। यहाँ पे हिमालय है, यहाँ पे कच्छ है, कटियावाड़ है, इस तरीके से एक बार ये गैंजेटिक प्लेन है, ये पेनिनसुलर प्लेटू है, ये आपका ईस्टर्न हिमालय है, ये पूर्वांचल हिमालय है, ठीक है, एंड दिस इज ग्रीन वाला इज योर कोस्टल प्लेन, ठीक है। तो ये बुंदेलखंड है, तो इसको हम लोग डिटेल में बात करेंगे कि क्या है, कैसे बना, कुछ ब्रीफ आइडिया लेंगे, ज़्यादा डिटेल में भी नहीं जाएंगे and will not just see it के रटना पड़े, ठीक है। एंड देन विल टॉक अबाउट कि एक और थोड़ा सा डिटेल में जाएंगे, विल टॉक अबाउट कि हिमालय के जो रेंजेस हैं, डेजर्ट कहाँ पे, ग्रेट प्लेन कहाँ पे, सेंट्रल हिल्स, पेनिनसुला प्लेट्यू, वही जो यहाँ लिखा था ना, इसी को मैंने थोड़ा सा यहाँ पे और इलेबोरेट करके लिख दिया है, ठीक है। Okay, then will start with कि यहाँ पे जो हमने फिजियोग्राफी डिवीजन पढ़ा है इसको वन बाय वन करके देख लेंगे। जैसे मान लो यहाँ पे हिमालयज है, तो यहाँ पे हम लोग हिमालय के बारे में डिटेल में बात कर लेंगे, क्या क्या रेंजेस हैं यहाँ पे, ठीक है, कैसे स्ट्रक्चर हुआ हिमालय का, उसके बारे में बात कर लेंगे। देन विल टॉक अबाउट कि अब हिमालय, पहले बात करें हिल्स के बारे में, माउंटेन्स एंड हिल्स, तो एक तो हिमालय हिल के बारे में बात कर लिया, फिर ये सेंट्रल इंडिया में जो हिल्स हैं ये वो सेंट्रल इंडिया वाले हिल्स हैं, ठीक है। देन सदर्न इंडिया में जो हिल्स हैं उनके बारे में बात कर लेंगे। देन विल टॉक अबाउट कि पूर्वांचल में, यानी इस रीजन को पूर्वांचल कहते हैं, इस पूर्वांचल में जो हिल्स हैं इनके बारे में बात कर लेंगे। Then will talk about the Garo, Khasi and Jaintia which are part of your peninsula plateau, बात करेंगे इसके बारे में, ठीक है। Then we will talk about a few basic things जो हमें रटना चाहिए एंड ये रट लेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं। Now coming to the passes, अब पासेस की बात करो, देखो पासेस में क्या देखना है कि इसमें बहुत सारे पासेस हैं तो इनको रटना ईजी नहीं है, बट इसमें जो इंपॉर्टेंट पासेस है मैं आपको याद करा दूंगा, ठीक है। नाउ कम हियर, अब बात करते हैं रिवर्स के बारे में। This is the most important and सबसे ज़्यादा पेनफुल टॉपिक है रिवर्स, ठीक है। तो रिवर में बताऊंगा आपको कि दो तरह की रिवर्स होती है इंडिया में, Himalayan rivers and there are peninsular rivers, ठीक है। अब हिमालयन रिवर्स में इंडस, गंगा, ब्रह्मपुत्रा, तो सबको वन बाय वन करके देखेंगे। इंडस रिवर देखेंगे, इंडस रिवर की राइट बैंक लेफ्ट बैंक क्या ट्रिब्यूटरीज हैं, फिर उनकी ट्रिब्यूटरीज को देखेंगे, Jhelum, Chenab, Ravi, Beas, Sutlej. Then will talk about Ganga, उसकी tributaries. Then will talk about Yamuna के tributaries. Then will talk about की ब्रह्मपुत्रा और उसकी ट्रिब्यूटरीज, ठीक है। And then will talk about the peninsula rivers like Narmada, Tapi, Mahi, Sabarmati, Mahanadi. ये देखने में आपको डॉन्टिंग लग रहा होगा, बट मैं आपको इस बात का I promise you, little again a pinky promise, कि मैं आपको यहीं के यहीं आपको दिमाग में एक मेंटल मैप बन जाएगा, क्योंकि मैंने इसको इस तरीके से प्रिपेयर किया है ना कि it is very very easy to remember, ठीक है। वो चीज़ लिखी ही नहीं है मैंने जो याद ना कर सको आप, ठीक है।
Now coming to the coastal rivers, ऐसी रिवर जो कि कोस्टल एरिया में ड्रेन करती हैं, ठीक है। तो इन रिवर के बारे में बात करेंगे। देन विल टॉक अबाउट कि अंडमान निकोबार आइलैंड, जिस पे क्वेश्चन आ चुका है आपके PYQ में, so it is very important और न्यूज़ में अक्सर रहता है। सो अंडमान निकोबार करके then I take you leave, ठीक है। So this is a brief overview. Now we are going to start with our, पहले रिवर करते हैं, then will come to the mountains, ठीक है, क्योंकि माउंटेन जल्दी हो जाएगा, रिवर में टाइम लगेगा। So let's save our energy to do the most daunting topic first. तो रिवर देखो, river we have two types of river, एक हिमालयन रिवर, एक पेनिनसुला रिवर, ठीक है। हिमालयन रिवर दो हज़ार those river जो हिमालय में है यार, ये पेनिनसुलर प्लेटू में, मतलब कि अगर ये इंडिया है, इसकी पेनिनसुलर प्लेटू में एक रिवर है तो ये वाली रिवर है, और हिमालय वाले रीजन में है तो कौन सी है आपकी हिमालयन रिवर है। अब और फीचर क्या है, फीचर समझो इसके। हिमालयन रिवर जो होती है दे आर पेरेनियल रिवर। इसका क्या मतलब है कि ये सालों भर इसमें पानी रहता है, एंड इसका जो सोर्स है, सोर्स इज योर ग्लेशियर। यहाँ का सोर्स जो है वो ग्लेशियर नहीं है। मान लो रेन वाटर हो गया, किसी माउंटेन के, के घाट में पानी जम गया, and some rainfall is there, some waterfall is there, उसके थ्रू ये सोर्स होगा। हाउएवर इसका सोर्स क्या है, ग्लेशियर, ठीक है। ओके वेरी वेल। नाउ अब हिमालयन रिवर्स के बारे में एक क्वेश्चन मेंस में आपके आ सकता है, ठीक है, आता है जनरली, बट प्री के लिए भी देख लेते हैं कि हिमालयन रिवर जो होती है ना, दे आर माइटी रिवर्स, पहली चीज़, एंड माइटी तो ये भी, बट ये ज़्यादा माइटी है हिमालयन वाली, ठीक है। सेकंड चीज़ कि हिमालयन रिवर जब मूव करती हैं then they do more erosion. Why? Because एक तो ये बहुत स्ट्रॉन्ग रिवर्स है, सेकंड चीज़ कि हिमालय का स्लोप ज़्यादा है, जो ऊपर से नीचे आएगी तो काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा होगी इसकी। And third reason is that कि हिमालय जो है it is a plain, and since it's a plain it's a newer land mass, and newer land mass है तो क्या होगा, it is not that strong. However peninsular plateau is an old land mass and it is very strong, and strong है तो इसको इरोड करना क्या है, ईजी तो नहीं है। दैट्स वाई आप हिमालयन में रिवर्स में ज़्यादा इरोजन कैपेसिटी है, ज़्यादा इरोजन टेंडेंसी है, एंड पेनिनसुलर में नहीं है। ये एक बेसिक आपकी geography का कॉन्सेप्ट हो गया, ठीक है। नाउ अब हम अपने काम की बात करते हैं। तीन तरह के हिमालयन रिवर्स है, इंडस, गंगा, ब्रह्मपुत्रा। मतलब कि इन तीनों का सोर्स कहीं ना कहीं तो भी, कहीं ना कहीं तो भी क्या होगा, दैट विल बी योर हिमालय, या फिर हिमालय से होकर गुजरेंगी, या फिर इनका जो सोर्स होगा वो कहीं ना कहीं तो ग्लेशियर टाइप्स का होगा, ठीक है। So let's talk about these. पहले ही इंडस के बारे में बात करते हैं। अब इंडस के बारे में जब बात करेंगे then will talk about this map. Every time will consider this map. देखो इंडस को याद करना थोड़ा सा लोगों को ट्रिकी लगता है, बट मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि यहाँ पे Indus will be once and for all over, ठीक है। कैसे देखो, हम दो चार चीज़ों के बारे में ही बात करेंगे, जितनी भी रिवर पढ़ेंगे ना, दो चार चीज़ों के बारे में बात करेंगे। नंबर वन इज योर, यहाँ मैं लिखता हूँ अच्छे से, नंबर वन बात करेंगे किस रिवर का सोर्स कहाँ है, कि रिवर भैया ओरिजिनेट कहाँ से हो रही है। नंबर टू बात करेंगे कि अगर ओरिजिनेट या तो इंडिया में होगी, ठीक है, या तो इंडिया के बाहर होगी।
जब अगर इंडिया में ओरिजिनेट होगी तो भैया किस स्टेट में होगी, वो स्टेट को हम लोग लिख लेंगे, ठीक है। और अगर इंडिया के बाहर ओरिजिनेट हुई तो उसका मतलब इंडिया में एंटर तो कर रही है, इंडिया के रिवर है तो। सो इंडिया में किस पॉइंट पे एंटर करती है, will talk about that particular point at which that particular river is entering into India, because it was, its source was beyond India, outside India, right. So दो चीज़ों के बारे में बात कर ली। तीसरी चीज़ बात करेंगे कुछ स्पेशल फीचर उसके अगर हो गए तो, ठीक है। एंड थर्ड हम लोग बात करेंगे ट्राइब्यूटरीज। अब ट्राइब्यूटरीज जब बात करें विल टॉक अबाउट कि लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज क्या है एंड राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज क्या है। अब मैं आपको समझाता हूँ कि लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी और राइट बैंक डिस्ट्रीब्यूटरी में क्या फ़र्क होता है। देखो, अगर रिवर का कोर्स इस तरीके से है कि रिवर इस तरीके से मूव कर रही है, ठीक है, अगर रिवर ये इनिशियल पॉइंट ही है, लेट्स से फाइनल पॉइंट ही है, तो मैं क्या करूँगा कि I will stand in this way, ठीक है, मैं इस तरीके से मैं स्टैंड कर लूँगा, ठीक है, ताकि मेरा जो फेस है, ठीक है, फेस जो हो वो इसके रिवर के डायरेक्शन में हो, ठीक है। तो बताओ कि मेरी राइट बैंक ट्रिब्यूटरी क्या होगी, मेरा राइट साइड क्या होगा, ये राइट साइड होगा, ठीक है, मेरा लेफ्ट साइड क्या होगा, मेरा लेफ्ट साइड ये होगा। सो इस साइड में जो भी ट्रिब्यूटरीज बनेंगी, जो भी रिवर आके इसको ज्वाइन करेगी उसको बोलेंगे लेफ्ट साइड ट्रिब्यूटरी, ठीक है, लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी, और जो राइट साइड में होंगे उसको बोलेंगे राइट बैंक ट्रिब्यूटरी से। ये चीज़ क्लियर है, ओके। अब एक और कॉन्सेप्ट समझो, उसको बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूटरी, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूटरी वर्सेस ट्रिब्यूटरी। इसमें क्या फ़र्क है आपको पता है क्या? देखो समझो, देखो ट्रिब्यूटरी का मतलब है कि मान लो कि एक मेन रिवर बह रही है, इस मेन रिवर में अगर किसी एक रिवर ने जाके ज्वाइन कर लिया, फॉर एग्जाम्पल अगर मान लो एक मेन रिवर यमुना थी, ठीक है, और यमुना को अगर चंबल ने जाके ज्वाइन कर लिया तो चंबल को क्या बोलेंगे, Chambal is a tributary of Yamuna, ठीक है। तो this is how it's happening. So अगर किसी रिवर ने जाके किसी बड़ी रिवर को ज्वाइन करा है तो बोलेंगे Chambal is a tributary of Yamuna. However अगर कोई बड़ी रिवर है, ठीक है, बड़ी रिवर आ रही है, आ रही है, आ रही है, एंड किसी पॉइंट पे आने के बाद इट इज डिस्ट्रीब्यूटेड, ठीक है, तो इस केस में क्या बोलेंगे, जो इसकी डिस्ट्रीब्यूटेड पार्ट होगा ना उसको बोलेंगे डिस्ट्रीब्यूटरी। एग्जाम्पल, जब गंगा इस तरीके से यहाँ एंटर करती है तो एक फरक्का नाम का एक जगह है, तो फरक्का नाम की जगह पे गंगा जो है ना डिस्ट्रीब्यूट होती है, ठीक है, ये हुगली में डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है, ठीक है। So Hooghly river basically is a distributary of Ganga, ठीक है। सो अब इसका कॉन्सेप्ट समझो कि आखिर रिवर डिस्ट्रीब्यूट क्यों हो रही है, थोड़ा समझ लो geography क्या है कि रिवर आ रही है, अब रिवर को यहाँ बे ऑफ बंगाल में, गंगा को ना यहाँ बे ऑफ बंगाल में मिलना था। अब बे ऑफ बंगाल तो समुद्र सैलाइन एरिया है, सैलिनिटी इसकी ज़्यादा है, जब सैलिनिटी ज़्यादा है तो उसकी डेंसिटी भी ज़्यादा है, जब डेंसिटी ज़्यादा है तो रिवर यहाँ से आके मिलती है तो उसकी स्पीड कम होती है, जैसे उसकी स्पीड कम होती है रिवर खुद को डिवाइड करना चाहती है, and that's a natural tendency of a river to divide itself when its speed is decreased, ठीक है, अपने लोड को कम करती है, डिस्ट्रीब्यूट करती है, ठीक है, क्योंकि यहाँ से उसको ऑब्स्ट्रक्शन मिलता है, दैट्स वाई यहाँ से उसको जो ईजियर पाथ मिलता है वो वहाँ जाना चाहती है, that's why the river gets distributed, ठीक है, and that is idea of a distributary. तो by now what we have cleared कि सोर्स क्या है, स्पेशल क्या है, ट्रिब्यूटरी में लेफ्ट बैंक राइट बैंक क्या होता है, and what is the difference between the tributary, distributary and a tributary, ये बेसिक क्लियर है। <clears throat> अब यहाँ से आपको कुछ भी दिक्कत नहीं है, अब बस फैक्ट को दिमाग में हटा के रखना है। देखो इंडस रिवर सबसे पहले बात करेंगे, which is your this river, ये सबसे मेन रिवर के बारे में बात करेंगे, ठीक है। अब बाकी ये जरा रिवर जो है ये इसकी ट्रिब्यूटरीज आके इसको ज्वाइन करेंगे, तो ये सब सारी क्या हो गई ट्रिब्यूटरीज, ये यहाँ से आके ज्वाइन कर रही है, यहाँ से आके ज्वाइन कर रही है, ये सब आके ज्वाइन कर रही है, तो this are tributaries of Indus, ठीक है। अब हम एज एन इंडस जो मेन रिवर हमारी है इसके बारे में हम बात करेंगे। So as a main river Indus के बारे में जब बात करेंगे तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या बात करना था कि उसका सोर्स क्या है, ओरिजिन कहाँ है। तो सोर्स या ओरिजिन उसका कहाँ है, बोकारचू ग्लेशियर। तो ये आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। बोकारचू ग्लेशियर मतलब कि ये ग्लेशियर इसको फीड करता है, बट ये ग्लेशियर है कहाँ पे, ये मानसरोवर तिब्बत में, मतलब ये तो इंडिया से बाहर हो गया। अब इंडिया से बाहर हुआ तो इसका मतलब कि इंडिया में पता करना पड़ेगा ना इंडिया में एंटरिंग पॉइंट क्या है। So this is your entry point. तो इंडिया में एंटर कहाँ से करता है, लद्दाख से एंटर करता है, ठीक है। और लद्दाख से एंटर करने के बाद फ्लो कहाँ करते हैं, जम्मू कश्मीर में करता है। अच्छा, यहाँ पे एक और पॉइंट लिख लो कि इंडिया में फ्लो कहाँ पे करता है, this is your fifth point, ठीक है, कि फ्लो कहाँ कर रहा है इंडिया में, ठीक है। तो दिस इज योर पॉइंट। तो ओरिजिन बोकारचू ग्लेशियर मानसरोवर इंडिया के बाहर है, तो इंडिया में एंटर कहाँ से करेगा, लद्दाख से एंटर करेगा। अब एंटर कर गया तो फ्लो कहाँ करेगा, जम्मू कश्मीर में फ्लो करेगा। यहाँ तक क्लियर है, ये रटा गया हमें, ठीक है। इसको दो बार पढ़ना है इसी फैशन में, इसी, इसी, इसी टेम्पर, इसी टेम्पलेट में पढ़ना कि ओरिजिन कहाँ है, इसी, इसी फ्लो में कि बोकारचू ग्लेशियर मानसरोवर इंडिया के बाहर है तो एंटर करेगा, एंटर करेगा तो कहाँ से करेगा, लद्दाख से करेगा। अब एंटर कर गया तो कहीं तो बहेगा, तो किस स्टेट में बहेगा, जम्मू कश्मीर में बहेगा। ये क्लियर है, okay. So the Indus is flowing in Jammu and Kashmir, ठीक है, वेरी वेल। अब आते हैं हम यहाँ पे, तो इंडस के पास भाई ट्रिब्यूटरीज भी होंगी और रिवर्स भी आएंगी जब इंडिया में फ्लो करेगा, there rivers will joining that Indus. तो कौन कौन सी रिवर ज्वाइन करेगी, जो राइट हैंड पे ज्वाइन करेगी। जैसे मान लो कि इंडस ऐसे फ्लो कर रही है तो मेरा फेस इधर है, ठीक है, तो राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज ये सारी हैं, तो ये ऊपर वाली राइट बैंक है, ये नीचे वाली लेफ्ट बैंक है। तो राइट बैंक वाली कौन सी है, देख लो, श्योक, नुब्रा एंड गालवान। देखो कैसे, पहले श्योक आता है, फिर श्योक को नुब्रा ज्वाइन करती है और नुब्रा को गालवान ज्वाइन करता है। तो श्योक, नुब्रा, गालवान, अगर एग्जाम में क्वेश्चन आया कि ये किसकी ट्रिब्यूटरी है, तो ये इंडस की ट्रिब्यूटरी। जनरली आपसे वो लेफ्ट बैंक राइट बैंक नहीं पूछते हैं एग्जाम में, अभी तक तो नहीं पूछा है, ठीक है, क्योंकि उस UPSC भी एक्सपेक्ट करती है कि आपको एक रफ आइडिया हो। तो अगर आपसे इतना भी पूछ लिया कि गालवान, नुब्रा, श्योक ये किसकी है, तो ये आपकी इंडस की ट्रिब्यूटरी है, ठीक है। And Gilgit is also tributary of Indus, ठीक है, ओके। और ये ऊपर में लेफ्ट साइड में है, ठीक है, सॉरी राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज है, तो राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज होगी। एक और कौन सी है, गिलगिट, तो ये चार हो गया, गिलगिट, गालवान एंड नुब्रा, श्योक, ये चार कर लेंगे, ठीक है। पांच बार रटोगे एकदम दिमाग में हो जाएगा। अभी जस्ट रटना है मेरे साथ आपको, ये, ये ना इस तरीके से नहीं खेल मजाक नहीं करना है, ठीक है। अभी मैं बोल रहा हूँ ना तो इसको वीडियो पॉज करके खुद लिख के रटो यार। अगर एक घंटे का वीडियो है तो दो घंटा यूटिलाइज करो एंड यहीं के यहीं उसको कर लो, बात के लिए छोड़ोगे ना यार, please please, it's my heartfelt request to you, humble request कि यहीं के यहीं करो जैसे मैं करा रहा हूँ, ठीक है, ओके। मेरे, मेरे लिए तो क्या ईजी होगा यार, बताओ आप, कि मैं आपको यहाँ सब बता दूँ कि देखो ये है ये है, ये करके मैं चला जाऊँगा आधे घंटे वीडियो खत्म करके, ठीक है। I am, it takes lot of energy, ठीक है, तो प्लीज़ उसको आप यूटिलाइज़ कीजिए। अब बात करते हैं राइट बैंक देख लिया, अब लेफ्ट बैंक के बारे में बात कर लो। तो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी यहाँ हम लोग पढ़ेंगे।
लेफ्ट बैंक कौन कौन सी ट्रिब्यूटरीज हैं, देखो यहाँ पे झेलम है, चेनाब है, रावी है, ब्यास है, सतलज है, यानी ये पांचों पढ़नी है हमें। देख लो कहाँ है, झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास, सतलज, इनके बारे में कुछ डिटेल पढ़ लेंगे। क्या डिटेल पढ़ना है, अगेन सेम चीज़। अगर झेलम ट्रिब्यूटरी है तो this are left bank tributaries, ध्यान रखना ये सारी के सारी लेफ्ट बैंक है, ठीक है, ओके। अब झेलम है तो पहली चीज़ सोर्स कहाँ है, तो वेरीनाग स्प्रिंग इंडिया, जम्मू कश्मीर। अगर जम्मू कश्मीर तो इंडिया के अंदर में है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, तो हमें नहीं पता करना इंडिया में कहाँ से एंटर करना है, तो एक पॉइंट तो हमने काट दिया। तो सोर्स कहाँ है, वेरीनाग स्प्रिंग जम्मू कश्मीर, चलो ठीक है, ये देख लिया, इसको रट लेंगे, ठीक है। अब ये झेलम रिवर किशन गंगा के नाम से पाकिस्तान में फ्लो कर रही है, ठीक है। अब इसमें किस लेक से कनेक्शन है इसका, तो वुलर लेक, डल लेक। अब जम्मू कश्मीर में दोनों लेक्स हैं तो इससे हम लोग एक कनेक्शन लगा सकते हैं ना दिमाग का। एग्जैक्ट किसी को रटना याद नहीं होता एग्जाम में, आपको समझना होगा उस चीज़ को, ठीक है, ओके वेरी वेल। अब बात करते हैं कि अब ये झेलम है, अब क्वेश्चन क्या बनता है कि झेलम ट्रिब्यूटरी है चेनाब का कि चेनाब ट्रिब्यूटरी है झेलम का। तो देखो यहाँ पे झेलम तो अपने आराम से बहते हुए आ रही थी, इसको चेनाब ने ज्वाइन करा, तो मतलब कि Chenab will be a tributary of Jhelum, क्योंकि चेनाब ने इसको ज्वाइन करा इस पॉइंट पे, ठीक है। तो Chenab is a tributary of Jhelum. अगर ये याद नहीं हो पाता ना, कंफ्यूजिंग है, तो इसको छोड़ देना, ठीक है, क्योंकि थोड़ा कंफ्यूजिंग हो जाता है। बस देख लो कि सब मिलती हैं, सब एक दूसरे से मिल रही हैं, ठीक है। अब चेनाब के बारे में बात कर लो, ठीक है, इस तरीके से ये ऑर्डर ध्यान रखना हमें, ठीक है। पहले झेलम, फिर चेनाब, फिर रावी, फिर ब्यास, फिर सतलज। ये ऑर्डर आपसे पूछती है नॉर्थ टू साउथ अरेंज करने के लिए, UPSC पूछ सकती है आपसे, ठीक है, कि नॉर्थ टू साउथ अरेंज करने के लिए। एक और चीज़ क्या पूछती है कि इंडस इंडस रिवर जो ट्रीटी हुई है उसमें कौन से रिवर पाकिस्तान को गई है, कौन से रिवर इंडिया को गई है। तो ये UPSC पूछ रही है आपसे। ये मैंने कहाँ कवर करा, इंडस वाटर ट्रीटी में कवर करा। ये कहाँ हुआ है, ये हुआ है आपके इंटरनेशनल रिलेशन के पीटी में, ठीक है। तो वहाँ से एक बार जाके उसको देखना। फिर मैं बता देता हूँ आपको, इंडस, झेलम और चेनाब ये पाकिस्तान के लिए है और रावी, ब्यास, सतलज तीनों इंडिया के लिए। कैसे रट सकते हैं, देखो तीनों नाम इंडियन नाम है, तीनों इंडिया के लिए है, और ये तीनों के तीनों क्या है, ये पाकिस्तान के लिए। ये क्लियर है, ओके। अब बात करो चेनाब के बारे में बात करो। एग्जाम के लिए क्या फैक्ट ध्यान रखना है कि it is the largest largest tributary of Indus. देखो जो मैंने हाईलाइट करा है ना, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान रखना है एग्जाम के लिए। तो ये अब एग्जाम में एक और चीज़ क्या पूछ सकते हैं आपसे, किशन गंगा किसकी, किसका, किसको कहते हैं, झेलम रिवर को किशन गंगा कहते हैं, ठीक है। तो झेलम हो गया। अब चेनाब, अब चेनाब कहाँ पे हो रहा है, हिमाचल में हो रहा है। रावी कहाँ पे हो रहा है, हिमाचल में हो रहा है। ब्यास कहाँ पे हो रहा है, भी हिमाचल में हो रहा है। तो इसका मतलब कि ये तीन तो हिमाचल में हो रहे हैं और झेलम हो रहा है आपका का जम्मू कश्मीर में। तो ये रट लें, जम्मू, जम्मू कश्मीर, जे जे एंड चेनाब हिमाचल, रावी ब्यास तीनों हिमाचल में है, तो रटने की जरूरत यहाँ पे नहीं है। एंड सतलज जो लास्ट में आएगा that is in Mansarovar again. तो दो मानसरोवर में हो गए हमारे, एक इंडस और सतलज, ये दोनों कहाँ पे हैं, this two are in the Mansarovar, ठीक है। इस तरीके से आप रिवर्स इंजीनियर करके एक्टिव रिकॉल करके याद रखो। तो झेलम के लिए इंपॉर्टेंट फैक्ट कि वुलर लेक ये लेक हो गया, एंड वेरीनाग स्प्रिंग इसका जम्मू कश्मीर में है, एंड किशन गंगा इसका नाम है, ठीक है। चेनाब के लिए हिमाचल में है, ये तीनों हिमाचल में है। एंड चेनाब का सोर्स बारालाचा ग्लेशियर इन कुल्लू हिमाचल प्रदेश, ठीक है, कुल्लू हिमाचल, कुल्लू बोलते हैं कुल्लू मनाली हिमाचल में है। एंड इसको चंद्रभागा कहते हैं, it is also very important fact. Chandra और भागा इसको दो पार्ट में बहती है, ठीक है, हिमाचल के अंदर में चंद्रभागा। एग्जाम पूछे चंद्रभागा किसको कहते हैं, चेनाब को कहते हैं। देख लो चंद्र चेनाब, चंद्र चेनाब, ऐसे याद रख लो।
जे फॉर झेलम, ठीक है, okay, J for Jhelum, Jammu, Jammu Kashmir, ठीक है। और ये हो गया आपका लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी पूछ लिया एग्जाम में, कौन इंडस की? चेनाब, ठीक है। ये सब एमसीक्यू बनेंगे यहाँ से। अब रवि, रावी में आ जाओ तो Ravi is the smallest tributary of Indus, तो एमसीक्यू समझो, एमसीक्यू एक पूछेगा आपसे कि largest tributary of Indus Chenab, smallest Indus, ठीक है। किसको किशन गंगा कहते हैं? झेलम को, ठीक है, ओके। चंद्रभागा किसका नाम है? चेनाब का, ठीक है, चाचा। अब ब्यास में आ जाओ, अब ब्यास इज द ओनली, अब एक फैक्ट इसके लिए आप पूछ लेगा एग्जाम में कि which is the only river which, which flows entirely through India, मतलब which is the only tributary of Indus which flows entirely through India, तो कौन सा होगा? ब्यास, ठीक है, ओके। कैसे याद रखेंगे? ऐसे कर लो, देखो ये भी हिमाचल में है ना, तो ऐसे याद कर लो इसको ब्यास, तो ये कैसे सोचो कि बस बस करके कि बस भाई बस इंडिया में ही बहना, सो ये इस कुछ आई नो सिली है बट ठीक है, तो बस भाई इंडिया में ही बहना, तो ये इंडिया में ही बहता है सिर्फ, ठीक है। बस बस करके इसको रोक दिया लोगों ने, तो इंडिया से बाहर जा नहीं पाया, सिर्फ इंडिया में ही बह रहा है। हिमाचल में पैदा हुआ और इंडिया में ही रह गया, ठीक है। तो देख लो यहाँ पे ये हिमाचल में ब्यास पैदा हुआ है और सतलज में जाके मिल गया, तो इंडिया के इंडिया में रह गया ना, ठीक है। अभी सतलज मिलकर ये लोग बाहर जा रहे हैं, बट ब्यास तो यहीं, ब्यास का, का journey as Beas individual river यहीं पे एंड हो गया। Now these two river are coming, Beas plus Sutlej, ये नाउ इंडिविजुअल ब्यास नहीं रहा ये, ठीक है, ओके, ठीक है यहाँ तक, ओके, ठीक है। So now by this time what we have seen is, एक सेकेंड हाँ, okay, what we have seen is, uh, क्या क्या देख लिया, ठीक है। अब मुझे बताओ कि इंडिया के बाहर कौन कौन सी दो रिवर हैं? एक तो आपका राकस लेक वाला मानसरोवर में कौन सा है? सतलज, और मानसरोवर में ही एक और रिवर है वो आपकी इंडस। तो इंडस सतलज दोनों कहाँ पे? इंडिया के बाहर तिब्बत में मानसरोवर में आते हैं, ठीक है, ओके। और इंडस कहाँ पे था? इंडस बोकारचू ग्लेशियर मानसरोवर में था, और ये आपका सतलज कहाँ पे था? ये था आपका, अ, राकस लेक मानसरोवर में, ठीक है। तो अब इंडिया के बाहर अगेन है तो इंडिया में एंटर कहीं ना कहीं से तो करेगा, जिस पॉइंट पे एंटर करेगा उसको बोलते हैं शिपकिला पास। तो इंडिया में सतलज एग्जाम में कोई एमसीक्यू आएगा कहाँ से एंटर करती है? शिपकिला पास एंटर करती है। या फिर बोल सकता है शिपकिला पास के बारे में what is the statement which are correct, तो राकस एक चार स्टेटमेंट दे देगा आपको, बोलेगा इसमें से क्या क्या सही है। तो एक बोल देगा आपको कि क्योंकि इंडस पे क्वेश्चन आया है, ठीक है, Indus is very important, that's why मैं इतना फोकस कर रहा हूँ इंडस के ऊपर, ठीक है। और इंडस ऑफ्टन न्यूज़ में रहता है, लास्ट ईयर भी न्यूज़ में था, इस साल भी न्यूज़ में है। ये किशन गंगा के ऊपर हम प्रोजेक्ट बना रहे हैं ना, पाकिस्तान ने इसके ऊपर ऑब्जेक्शन करा हुआ है, मैंने पढ़ाया है आपको इसको अपने पीटी वाले वीडियो में, ठीक है। अब देख लो कि एग्जाम में एक और चीज़ क्या पूछता है सतलज के ऊपर कि भाखरा नांगल जो प्रोजेक्ट है किस रिवर के ऊपर बना है? सतलज के ऊपर बना है, ठीक है। एक और पूछेगा नापता झाकला जो है, झाकर जो है, ये किसकी, किस रिवर के ऊपर बना हुआ है प्रोजेक्ट जो है, ये सतलज के ऊपर बना हुआ है, ठीक है। और एक और क्वेश्चन पूछेगा कि ब्यास और सतलज रिवर कहाँ मिलते हैं? हरिके वेटलैंड, रामसर साइट पढ़ाया मैंने, ठीक है। अब एक बार एक्टिव रिकॉल करो, which is the largest tributary of Indus? Chenab. Which is smallest? Ravi, ठीक है। Which is the only which flows entirely in India? Beas, ठीक है। वुलर डल लेक को कौन करती है? झेलम, ठीक है, जम्मू कश्मीर में है, ठीक है। Which is the one which comes out of India? Sutlej. Another one Indus, कहाँ पे? कैलाश मानसरोवर। इंडिया में एंटर कहाँ से करता है? शिपकिला पास। वो कहाँ से एंटर करता है? लद्दाख, लद्दाख, ओके।
यहाँ तक हो गया। भाखड़ा नंगल किसे बना, ये किसे बना, ये देख लिया हमने, बाकी ये सारा का सारा क्लियर है। And now there is nothing we can do here, ये पूरा का पूरा हमारा इंडस हो गया है। इसी पैटर्न पे रिवाइज करना और कुछ नहीं है, हो जाएगा, ठीक है। अब आ जाओ गंगा नदी पे। अब गंगा पे आ गए, the holy Ganges. Okay, give me a second. Okay, now see here. अब देखो गंगा में क्या पढ़ेंगे, गंगा में पढ़ेंगे कि इसका गंगोत्री, इसका ऑब्वियसली सोर्स कहाँ है पढ़ेंगे, तो सोर्स का गंगोत्री जो कि आपके यहीं पे। अब ये ओरिजिनेट कैसे होती है, देखो गंगा शुरू से गंगा नहीं है, Ganga as a Bhagirathi river originate करती है। कहाँ से करती है, गंगोत्री ग्लेशियर से करती है। ये चीज़ क्लियर हो गई, ठीक है, ओके। फिर गंगा जैसे ही आगे बढ़ती है इसमें और रिवर स्ट्रीम्स आके मिलती हैं, दैट बिकम्स गंगा, ठीक है, ओके। अब ऑब्वियसली ट्रिब्यूटरी के बारे में बात करेंगे तो एक राइट बैंक एक लेफ्ट बैंक। राइट में दो है, एक यमुना और एक सोन। लेफ्ट में बहुत सारी हैं इसकी। अब मुझे बताओ कि गंगा किस तरीके से बहते हुए आ रही है, गंगा कुछ इस तरीके से बहते हुए आ रही है। मैं गंगा का मेरे को फ्लो बताओ यार आप, ठीक है, मैं प्लेन पे से बताता हूँ, आप कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। गंगा का फ्लो क्या है, कुछ इस तरीके रफली है, देखो एग्जैक्ट मैं नहीं बता रहा हूँ, ठीक है, रफ फ्लो इसका गंगा का कुछ इस तरीके से, ये बे ऑफ बंगाल में ड्रेन करती है। तो बताओ इस तरीके से मैं अगर यहाँ पे इसका, इसका फेस बना दूँ, ये कर दूँ, आप इधर मुँह लेके खड़े हो जाओ, ठीक है, तो बताओ ये, ये राइट बैंक होगा, सॉरी हाँ, ये आपका क्या हो जाएगा, ये राइट बैंक होगा और ये लेफ्ट होगा, तो इसका मतलब कि ये लेफ्ट हो गया और ये राइट हो गया। इधर मुँह रख के खड़े हो जाओ आपको पता पड़ जाएगा, ठीक है, तो ये राइट हो गया। तो इसका मतलब लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज वो हैं जो गंगा के ऊपर से, मतलब कि जो ये उत्तर प्रदेश उत्तराखंड वाले रीजन में जो भी नदियाँ होंगी कि लेफ्ट बैंक में होंगी, और जो यहाँ से आपका यमुना और जो आपका सोन जो ये सब रिवर होगा, ये कौन सा होगा आपका, ये होगा आपका right bank. That is why देखो राइट बैंक में क्या होगा, यमुना एंड सोन। क्या रटने की ज़रूरत थी यहाँ पे, बिल्कुल भी नहीं, ठीक है, ओके। तो यमुना सोन आपका राइट बैंक हो गया एंड लेफ्ट बैंक हो गया आपका ये सारा कुछ। एग्जाम में आपसे गंगा के ऊपर क्वेश्चन यहाँ पे बन सकता है क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है ना, तो ये आपसे पूछ सकते हैं कि which are the right bank and left bank. तो इतना बस ध्यान रखना है कि राइट बैंक में तो यमुना और ये है, हमें इतना भी पता है कि ये इसका फ्लो का है, तो यहाँ मुँह ले, मुँह लेके खड़े हो जाएंगे हम लोग और पता पड़ जाएगा ये वाला भैया, ये वाला तो आपका लेफ्ट होगा एंड ये राइट होगा, एंड राइट में तो यहाँ पे तो सिर्फ यमुना रिवर। देखो इस तरीके से हमें अप्रोच करना है, एग्जैक्ट नहीं रटना होता है, ठीक है। तो यहाँ तो कुछ तो भी यमुना रिवर बहती है एंड यहाँ से सोन रिवर है, ठीक है, और यमुना की बाकी ट्रिब्यूटरीज है केन, बेटवा, सिंध एंड चंबल, ठीक है। तो इस तरीके से ये सारे पेनिनसुला वाले रीजन में होगा काम, ठीक है। तो ऐसा रफ आइडिया रखना है आपको, ठीक है, मैं अप्रोच बता रहा हूँ आपको। अब इसके बारे में यमुना के बारे में यहाँ बात कर लो डिटेल में, तो यमुना रिवर के बारे में बात कर लो और सोन रिवर के बारे में यहाँ पे डिटेल में बात कर लेंगे। सोन में कुछ खास है नहीं पढ़ने को, बट यमुना का देख लो यहाँ पे। अब यमुना में देखो क्या देखना हमें हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। अगेन वही चीज़, सोर्स, सोर्स यमुनोत्री है, बंदरपूंछ ग्लेशियर फीड करता है यमुनोत्री में फीड करेगा और यहाँ से होते हुए यमुना रिवर आपकी आ जाएगी, ठीक है। अब यमुना और चंबल कहाँ मिलती है, यूपी में, ठीक है। यमुना प्लस गंगा कहाँ मिलती है, प्रयागराज, दोनों यूपी में मिल रही हैं। तो ये एक फैक्ट ध्यान रखना है एग्जाम के लिए, ठीक है।
फिर ट्रिब्यूटरीज देखो कि अब यमुना में कौन से रिवर आके मिलती है, पहली चंबल रिवर आके मिलती है, ठीक है, फिर दूसरी सिंध रिवर मिलती है, केन और बेटवा। तो चंबल, केन, बेटवा एंड सिंध, चार रिवर मिलती है, चार river the tributaries of Yamuna, ठीक है। तो यमुना जो थी वो तो खुद ही गंगा की ट्रिब्यूटरी है, और इसमें चार रिवर और आके मिलती है आपकी कौन सी, ये चंबल, केन, बेटवा, सिंध, ठीक है। अब चंबल में भी, चंबल के पास भी एक ट्रिब्यूटरी है, ठीक है। आप समझ रहे हो क्या हो रहा है, ये गंगा आ रही है, यहाँ से फिर यमुना मिलेगी। अब यमुना में भी कुछ रिवर आके मिल रही है। अब जब, जब चंबल रिवर इससे आके मिलेगी तो चंबल में एक और रिवर आके मिलती है, उसको कहते हैं क्या, बानस रिवर, ठीक है। बानस रिवर कहाँ पे फ्लो करती है, राजस्थान में करती है, ठीक है, ओके। तो बानस रिवर इन राजस्थान, ठीक है, चंबल रिवर बानस राजस्थान में। अब चंबल रिवर का सोर्स कहाँ है, तो एक चीज़ समझो कि रिवर कहीं ना कहीं से तो निकली होगी और कहीं ना कहीं तो बहेगी, तो जहाँ से निकलेगी वो सोर्स है, तो च-, तो चंबल का सोर्स एमपी में है, बट, बट, बट ये बहती राजस्थान में भी है, ठीक है, ओके। एक क्वेश्चन पूछा ना UPSC ने कि which one of the following areas जहाँ पे कि gharial can be seen in the natural habitat, Chambal he answer था उसका, ठीक है। अब चंबल का ट्रिब्यूटरी कौन है, बानस, तो ये ध्यान रखेंगे, पूछ लेगा बानस वगैरह कहाँ है, तो ये सब ध्यान रखना है, ठीक है। सिंध मालवा प्लेटू में निकलेगा, वहीं बहेगा। एंड केन इज, केन का सोर्स कैमूर रेंज है, के फॉर केन, के फॉर कैमूर, ठीक है। और कैमूर रेंज कहाँ पे है, एमपी में, हम जब हिल्स पढ़ेंगे तो वहाँ देखेंगे। अब केन रिवर के बारे में सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट मैंने पहले ही पढ़ाया आपको कि पन्ना टाइगर रिजर्व से ये केन रिवर पास करती है। But what we are trying to do, we are trying to, ये, ये हम चाह रहे हैं ना कि केन बेटवा को लिंक कर दें, ठीक है। अब पन्ना टाइगर रिजर्व बीच में पड़ता है, तो ये अगर फ्लोइंग करेंगे तो फिर फन, ये इसमें फ्लड हो जाएगा, and that is something we don't want, ठीक है। अब Betwa river is water deficient, Ken river में पानी है तो इसका पानी निकाल के इसमें हम शिफ्ट करेंगे, that is what we call as river interlinking project, ठीक है। तो केन और बेटवा, ठीक है, बेटवा यूपी, केन एमपी, सिंध हो गया आपके अगेन एमपी वाले रीजन में, मालवा प्लाटू वाले रीजन में है, ओके। तो ये देख लिया मोटा मोटा हमने। एग्जाम्पल क्या ध्यान रखो आप, यमुना की ट्रिब्यूटरी से चंबल, सिंध, केन, बेटवा और बानस रिवर अगेन चंबल में जुड़ जाती है, इतना देख लिया हमने, ओके। तो ये देख लो यहाँ पे माइंड मैप देख, माइंड मैप देख लो एक, यमुना के पास कौन ट्रिब्यूटरी है, चंबल, चंबल की ट्रिब्यूटरी है बानस जो राजस्थान में बहती है, देन केन, बेटवा एंड सिंध हो गया यहाँ तक, ये आपका खत्म हो गया। अब बात करो कि ये गंगा जो आई, नीचे वाली बात कर ली हमने, ठीक है। अब बात करो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी जो ऊपर में आके यहाँ से मिल रही है गंगा में, तो ये कौन कौन सी, पहली है रामगंगा रिवर। अगर मैं, अगर आपने मेरे सीरीज को फॉलो किया, कुछ याद आ रहा है, नेशनल पार्क में मैंने पढ़ाया था आपको, जिम कॉर्बेट में रामगंगा रिवर बहती है, राम तेरी गंगा मैली हो गई, ठीक है। तो ये कहाँ पे, उत्तराखंड में है, ठीक है। गोमती रिवर कहाँ है, उत्तर प्रदेश में है। पीलीभीत टाइगर रिजर्व मैंने पढ़ाया था उत्तर प्रदेश में, ये यहाँ से बहता है, ठीक है। देखो ये याद कर लो तो बहुत बढ़िया, ना करो तो भी चल जाएगा, बट इतना ध्यान रखना गोमती रिवर बहती कहाँ से, यूपी से है, मिनिमल। रामगंगा रिवर कहाँ से बहती है, यूके से बहती है, मतलब यूनाइटेड किंगडम नहीं, उत्तराखंड, ठीक है, okay. Now come to the Ghaghara, Ghaghara again is in UP, okay ना, घाघरा नाम से लग रहा है, तो इस like Ghaghara is in UP. अब वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट कि घाघरा का जो सोर्स है ना तिब्बत है, ये अनएक्सपेक्टेड सा लगेगा आपको कि अरे घाघरा यूपी में बह रहा है तो इसका सोर्स तिब्बत कहाँ है, तो this is one important fact which should remember for exam, which can be a bouncer exam के टाइम में, ठीक है। तो ये हम कह सकते हैं कि ये एक बाउंसर है, ठीक है, ओके। अब यूपी में अयोध्या से पास करी, कोई खास बात नहीं है। गंडक रिवर देखो, गंडक रिवर अब बिहार में है, ठीक है, एंड बिहार में बाढ़ वाड़ जो आता है ना, फ्लडिंग के लिए बहुत रिस्पॉन्सिबल है गंडक रिवर। और एक वाल्मीकि टाइगर रिजर्व है, वहाँ से गंगा रिवर पास करती है, ठीक है। तो गंडक वाल्मीकि टाइगर पीलीभीत से गोमती और जिम कॉर्बेट से रामगंगा, ठीक है। ये उत्तराखंड, यूपी, यूपी एंड गंडक बिहार, ठीक है, ओके। कोसी, अगेन कोसी भी बिहार से पास करी, बट कोसी का सोर्स नेपाल में है, ठीक है, ओके। तो इसको सौरभ बिहार, सौरभ नेपाल भी कहते हैं ये कोसी, क्योंकि जब भी आती है इसको मियांडर करती है, अपने कोर्स को चेंज करती है, ठीक है। जब अपने कोर्स को चेंज करती है, मान लो कि इससे फ्लड बहुत ज़्यादा था, मतलब क्या कि मान लो रिवर ऐसे बह रही है, ठीक है, लेटरल इरोजन करती है, जैसे मान लो कि ऐसे बह रही है, रिवर सडनली इसने अपने कोर्स को चेंज कर लिया, मतलब कि अभी ये पार्ट सूखा था, बट अब की बार क्या हुआ, इसने कोर्स को चेंज कर लिया आपने, तो this part which was dry initially, now it will be flooded, that's why this river is called as Sorrow of Bihar, Kosi river, ठीक है, ओके। नाउ महानंदा के बारे में बात कर लो। अच्छा, ने, इसको कोसी को ना ने, नेपाल में सप्तकोशी भी कहते हैं, ठीक है, ओके। महानंदा रिवर पूछ लिया कहाँ पे, वेस्ट बंगाल में, दार्जिलिंग हिल्स, ठीक है। ये बस आपको स्टेट याद रखना है, Ramganga UK, UP, Ghaghara UP, Gandak Bihar, Kosi Bihar, Nepal से होती है, एंड महानंदा वेस्ट बंगाल, ठीक है। अब हुगली रिवर के बारे में बात करो, मैंने पढ़ाया पहले, हुगली एग्जाम बोल देगा कि it's a tributary of Ganga, no it is not a tributary of Ganga, rather it's a distributary of Ganga, ये देख ध्यान रखेंगे, ओके। कैसे होता है, गंगा आ रही है, फरक्का नाम की जगह है, फरक्का एक जगह, फरक्का एक्सप्रेस ट्रेन का भी नाम है। ये फरक्का में क्या आती है, गंगा आती है, and Ganga distributes into Hooghly, and another part goes in the Bangladesh, उसका नाम कहते हैं पद्मा रिवर। तो गंगा दो पार्ट में डिवाइड होती है, एक का पार्ट हो जाता है हुगली, एक हो जाता है पद्मा रिवर। पद्मा चला जाएगा Bangladesh and Hooghly will be coming into the West Bengal, ठीक है। एंड अल्टीमेटली ये बे ऑफ बंगाल में ड्रेन हो जाएगी। फिर यहाँ से झारखंड से एक दामोदर रिवर आएगी, इसमें मिल जाएगी। अब Damodar river will be joined, ये हुगली को ज्वाइन करेगी। So Damodar river is is a tributary of Hooghly, but Hooghly is not a tributary of Ganga, rather Hooghly is a distributary of Ganga. ये ध्यान रख लेंगे क्या कि दामोदर जो रिवर आके मिल रही थी तो ट्रिब्यूटरी होगी ना यार, बट हुगली रिवर जब यहाँ से निकली थी so it was a distributary of Ganga, ठीक है, ओके, ऑल राइट, ओके, यहाँ तक हो गया। अब ब्रह्मपुत्रा में आ जाओ, कितना स्मूथली निकल रहा है, राइट। अब ब्रह्मपुत्रा में देखो चेमयोंग जांग, जो भी मतलब कि नाम है, I can't pronounce it sorry, तो चेमयोंग दांग जो है, चेमयोंग दांग ग्लेशियर है ये। अगर देखो नाम से कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है, तिब्बतन नेम लग रहा है, तो ये अगर पूछ ले कहाँ किसका सोर्स है, ब्रह्मपुत्रा का। अगर पूछ ले ब्रह्मपुत्रा का सोर्स कौन है, तो चेमयोंग दांग है, ठीक है। अब इंडिया के बाहर तिब्बत में है तो ऑफकोर्स सेम हमारा कॉन्सेप्ट, इंडिया में एंटर तो करेगा, आना तो पड़ेगा, किस पॉइंट पे आएगा, so it will enter India at a point called as, कहाँ एंटर करेगी, अरुणाचल प्रदेश में एंटर करेगी, ठीक है, एस दिहांग रिवर।
तो ये दिहांग रिवर के नाम पे यहाँ पे इंडिया में एंटर करती है। फिर जैसे ही एंटर करती है it is joined by two rivers, Dibang from north and Lohit river from south, and then they form Brahmaputra. So जिस तरीके से गंगा भागीरथी बन के निकली थी and then it was joined by other rivers and form Gange, similarly अगर पूछेगा कि ब्रह्मपुत्रा कैसे इंडिया में एंटर करती है, तो इंटरसेप्ट ब्रह्मपुत्रा नो, ये चेमयुंगदंग रिवर से ये ग्लेशियर्स को फीड करेगा एंड दिहांग रिवर बन के इंडिया में अरुणाचल प्रदेश में एंटर करेगी एंड उसके बाद अंदर और जाएगी तो यहाँ पे again it will be joined by two rivers, Dibang river from north and Lohit river from south, and ultimately ये तीनों रिवर मिलके क्या बनाएंगी, ब्रह्मपुत्रा। ठीक है, तो एग्जाम पूछ ले Dihang plus Dibang plus Lohit is equal to Brahmaputra, ये देख लेंगे। ओके, अब ब्रह्मपुत्रा के ट्रिब्यूटरीज के बारे में बात करो, एक लेफ्ट और एक राइट। ठीक है, लेफ्ट वाला दिबांग, लोहित, धनसिरी। अब एग्जाम में अगर आपको याद ना रहा है कि लेफ्ट राइट कौन है तो कोई दिक्कत नहीं, बस इतना याद रखो कि दिबांग, लोहित, धनसिरी ये सब के सब इसके ट्रिब्यूटरीज हैं। एक और चीज़ का ध्यान रखो कि Dhansiri flows to Nagaland and Teesta, Teesta Sikkim है और बांग्लादेश में तिस्ता अग्रीमेंट हुआ था ना, ठीक है, ये बांग्लादेश और वेस्ट बंगाल में हुआ था। मानस भूटान, मानस नेशनल पार्क बताया था मैंने, रॉयल मानस नेशनल पार्क भूटान में भी है। And Kameng is in Arunachal Pradesh, Subansiri also Arunachal Pradesh. तो मेजरली ये चारों के चारों अरुणाचल प्रदेश में है, एक नागालैंड में है और एक आपके सिक्किम में होता है एंड एक भूटान में। इतना देखो समझ लेंगे। ओके, दो और समझ लो, दो और रिवर है, एक है, एक है लाविंग, एक है Barak. Lawing is in, is in Mizoram, तो मिजोरम नाम में देखो ये टी एल इस टाइप का साइलेंट होता है, तो मिजोरम, मिजोरम वाले नेम है ये। सो ये, ये लाउंग जो है ये मिजोरम में है and Barak is in Manipur. Barak river अक्सर न्यूज़ में रहती है। ठीक है, तो Barak is a tributary of what, is a tributary of Brahmaputra. ठीक है, Tawang is a tributary of Brahmaputra. ठीक है, एंड तिस्ता, मानस, कामेंग, सुबनसिरी ये सब ब्रह्मपुत्रा के ट्रिब्यूटरी है। ठीक है, अब एक चीज़ और ध्यान रखो कि मजूली आइलैंड पूछ लेगा क्या है, it is world's largest riverine island. ठीक है, नॉर्मल आइलैंड नहीं है, ऐसा island which is made by river, river. So with river का बना सबसे बड़ा आइलैंड कौन है, Majuli island, which is formed by which river, Brahmaputra river. ठीक है, तो ये फैक्ट ध्यान रखेंगे। तो this is all about your Brahmaputra river. तो हमने क्या देख लिया, आई जी पी, इंडस, गंगा, ब्रह्मपुत्रा, तीनों रिवर हमने देख ली। ठीक है, ओके, अब देखो क्या देखना है। <clears throat> We'll talk about peninsula rivers. ऐसे रिवर देखो, वो सारी रिवर कौन सी थी, हिमालयन रिवर थी। कौन कौन सी, इंडस, गंगा, ब्रह्मपुत्र, और इसकी जो भी ट्रिब्यूटरीज हैं वो सारी की सारी कौन थी, हिमालयन रिवर्स थी। Now what will talk about the peninsula rivers, ऐसे रिवर जो कि ये पेनिनसुलर इंडिया में बहती है। ठीक है, now what will talk about the Narmada. अब नर्मदा देखो क्या ध्यान रखना है, एग्जाम में पूछेगा आपके सोर्स कहाँ पे है, तो अमरकंटक हिल्स में है। अमरकंटक हिल्स कहाँ पे है, हमने एक चीज़ पढ़ी थी कि आपको याद है कि अचानक अमरकंटक हमने कुछ पढ़ा था, कौन क्या था अचानक Amarkantak, it was a biosphere reserve and it was a where MP Chhattisgarh के बॉर्डर पे तो था यार, तो ये वही अमरकंटक हिल्स हैं एंड ये हिल किसी ना किसी माउंटेन रेंज के ऊपर होगी। ठीक है, कौन सा रेंज है, मैकाल रेंज। ठीक है, मैकाल रेंज, ओके, सो इस मैकाल रेंज के ऊपर है। ओके, अब समझो कि नर्मदा यहाँ से अमरकंटक हिल के अंदर में पानी वानी जमा हुआ होगा और यहाँ से ये तो बन गई, अब बनने के बाद फ्लो तो करेगी। सो ये एमपी में तो इसका ओरिजिन, ओरिजिन हो चुका था, बट फ्लो कैसे करेगी, ठीक है। ये आपके एमपी बॉर्डर में यहाँ पे अमरकंटक में बन गई, एमपी छत्तीसगढ़ के बॉर्डर में। अब यहाँ से फ्लो करेगी, तो जब फ्लो करेगी तो किसके किसके बीच फ्लो करेगी, तो ऊपर में विंध्यास है एंड नीचे में सतपुरा है। वैसे what is Vindhya बोलती है सतपुरा, ये माउंटेन है ना, विंध्या सतपुरा रेंजेस। तो ये दो माउंटेन रेंजेस के बीच में फ्लो करती है कौन सी, नर्मदा रिवर। तो एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कि which river flows through Vindhya and Satpura के बीच में, नर्मदा रिवर। एक और क्वेश्चन पूछ सकते हैं, वो बोलेंगे आपसे कि, कि, कि विंध्या सतपुरा के बीच में कौन सी रिवर बहती है, नर्मदा रिवर। एंड ये पूछ सकते हैं कि Narmada river is between which two mountain ranges, तो विंध्यास एंड सतपुरास। ये हो गया, ओके। यहाँ पे अरावली दे देंगे तो गलत है, ठीक है, ओके। नाउ ये नर्मदा हो गया हमारा। अब ध्यान क्या देखो रखना कि कहाँ से कहाँ बह रहा है, एमपी से गुजरात। अब ये एक चीज़ और ध्यान रखो कि क्या ये वेस्ट फ्लोइंग रिवर है या फिर ईस्ट फ्लोइंग है, कहाँ फ्लो कर रहा है, वेस्ट में कर रहा है ना, that is why it is a west flowing river. तो यहाँ पे क्या लिख लेते हैं क्या, it is a west flowing river, इतना लिख लेंगे, ओके। नाउ अब आ जाते हैं ताप्ती पे, तापी ताप्ती जो बोलो इसको, तो ये तापी रिवर है। तापी रिवर का सोर्स क्या है, सतपुरा, अगेन मध्य प्रदेश, ये मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ बॉर्डर, ये मध्य प्रदेश, ठीक है। माही रिवर देख लो अगेन, इसका क्या है, विंध्यास एंड मध्य प्रदेश। अब समझो यहाँ पे ये विंध्यास है, ये सतपुरा है, तो इसके बीच से बह रही है नर्मदा रिवर, ठीक है। और इस सतपुरा ने, सतपुरा से निकल रही है कौन सी रिवर, माही रिवर, ठीक है, ओके। और इस विंध्या से निकल रही है, सॉरी विंध्या से निकल रही है आपकी माही रिवर, ठीक है, और सतपुरा से निकल रही है ताप्ती रिवर, तो इससे निकल रही है कौन सी रिवर, ताप्ती रिवर, ठीक है। तो ये माइंड मैप बना के रखो कि स-, विंध्या ऊपर है, सतपुरा नीचे है, ऐसे ब्लैंक पेज में बनाओ, मेरे साथ बनाओ, ठीक है, साथ बनाओ मेरे। ये, अरे यार ये क्या है, ये क्या है, विंध्या, ये क्या है, सतपुरा, ठीक है। ऐसे वी एस लिख के ही करो यार, ठीक है। बीच से कौन सी रिवर बह रही है बताओ, नर्मदा, ओके। अब विद-, इससे विंध्या से एक रिवर निकलेगी, इससे एक रिवर निकलेगी और एक रिवर इससे निकलेगी। अब बताओ यहाँ देख लो तो कहाँ गया, विंध्या से आपका, विंध्या से निकल रही है माही रिवर एंड सतपुरा से निकल रही है तापी रिवर। कैसे याद रखोगे, एस टी, एस के बाद टी आता है, तो देख लो सतपुरा से निकलेगी आपकी तापी रिवर और इससे निकलेगी आपकी कि माही रिवर, ठीक है, विंध्या से माही रिवर, ठीक है, ओके। वो एक गाना है ना माही वे, ठीक है, वो इतना, इतना नेमोनिक आपको एग्जाम में याद रहेगा नहीं, ठीक है, ऑनेस्टली बता रहा हूँ, बट आपकी आत्मिक शांति के लिए मैं आपको बता रहा हूँ। Only alternative is the repeated revisions, ठीक है, and a structured way of notes. तो structured way of mental map मैंने दे दिया है। अब if only you can revise it, your job is hundred percent, मतलब नाइन्टी एटी परसेंट आपका ईजी हो गया जॉब, ठीक है, ओके। अब देखो Tapi river source Satpura S T. अब कहाँ कहाँ सतपुरा एमपी में है, ठीक है, एमपी से निकलेगी तो महाराष्ट्र गुजरात बह रही है, इसका मतलब कि ये एमपी से निकल के फिर महाराष्ट्र इस तरीके से गुजरात में बह रही है, इस तरीके से बह रही है, तो इसका मतलब कि again it's a west flowing river. तो अगेन मैं यहाँ पे क्या कहना, क्या मैं बोल सकता हूँ कि ये वेस्ट फ्लोइंग रिवर है, so it's a वेस्ट फ्लोइंग रिवर। इसको मैं यहाँ नहीं लिखता हूँ, एक काम करता हूँ मैं इसको यहाँ पे, इसको यहाँ पे लिख देता हूँ कि वेस्ट फ्लोइंग रिवर है, ठीक है, ओके। अब चलिए आइए माही पे आ जाइए। अब देखो माही कहाँ से निकल रही है, एमपी से निकल रही है और गुजरात में जाके सिंक कर रही है। Again it's a west flowing river, तो Mahi is again a west flowing river, ठीक है। तो तीनों को अंडरलाइन करो, west flowing, west flowing and west flowing, ठीक है। अब समझो माही रिवर विंध्यास और कहाँ से कहाँ, एमपी राजस्थान गुजरात, और तापी कहाँ है, एमपी महाराष्ट्र गुजरात। इसका मतलब कि ये एमपी से राजस्थान में जा रही है, ये एक एक्स्ट्रा है माही रिवर, ठीक है। तो आपको नहीं लगता कि यहाँ पे एमपी है, ठीक है, फिर यहाँ पे राजस्थान है, यहाँ पे गुजरात है, तो ये कुछ ऊपर से जाके नीचे आएगी। तो जब ऊपर से नीचे आएगी तो इसने क्या करा, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को दो बार कट कर दिया। सो माही पूछ लेगा एग्जाम में कि which river cuts crosses tropic of Cancer two, two times twice, so it's a Mahi river. ये क्लियर है। अब इस तरीके से याद रखो कि यहाँ से एमपी में तो पैदा हुई थी, गुजरात में इसको जाना है, और यहाँ कहाँ से राजस्थान में जा रही है, तो इसका मतलब कि दो बार कट कर लेगी, ठीक है, ओके, ये क्लियर हो गया, ओके। अब जो साबरमती रिवर, ठीक है, अब इतना तो आपको पता है ना यार साबरमती गुजरात में होगी, क्यों, महात्मा गांधी से याद रखो, ठीक है, था ना साबरमती आश्रम, तो गुजरात में तो होगी। अब ये आएगी सोर्स कहाँ पे होगा इसका, अरावली राजस्थान में, तो राजस्थान से निकलेगी गुजरात में चली जाएगी, क्लियर है, ओके। तो मतलब वेस्ट फ्लोइंग होगी कि ईस्ट फ्लोइंग होगी, अगेन वेस्ट फ्लोइंग है, ठीक है, ओके। अब बात करो महानदी रिवर, तो ये निकलेगी छत्तीसगढ़ से, ठीक है। इस रिवर के ऊपर पूछेगा कौन सा डैम बना हुआ है, तो हीराकुद डैम बना हुआ है। एग्जाम एक और चीज़ पूछ सकते हैं आपसे घुमा के, Hirakud dam is built on which river, Mahanadi river, ठीक है। अब ये कैसे बहती है, छत्तीसगढ़ से उड़ीसा में बहती है। अब बताओ कि छत्तीसगढ़ तो यहाँ पे कहीं है और उड़ीसा नीचे है, ठीक है, तो इसका मतलब ये कैसे हो गई, ये ईस्ट फ्लोइंग हो गई क्या, so it's an east flowing river, ये क्लियर है, ओके। एक और ध्यान रखना, Hasdeo river is also a part of, ये, ये आपके महानदी रिवर में ही आ जाएगा, हसदेव रिवर, ठीक है, ओके। हसदेव अरण्य एक फॉरेस्ट रीजन है छत्तीसगढ़ में, ठीक है। अब आ जाओ गोदावरी, ये तीन रिवर हम देख लेंगे, साउथ की तीन रिवर, कावेरी। अच्छा मैंने यहाँ पे एक चीज़ लिखी, पता मुझे कि साउथ की गंगा किस रिवर को कहते हैं, tell me in the comment box. Godavari, Krishna, Kaveri, तीन रिवर देखो, ये तीन देख लेंगे, हमारा काम खत्म है, रिवर हमारे यहाँ से ओवर है। फिर एक कोस्टल रिवर देखेंगे एक बार, ये सारी पी वाई क्यू और आपके एन सी आर टी के रिवर यहाँ पे लिखी है मैंने, मैं याद कराता हूँ आपको, टेंशन नहीं लो, ओवरवेलम मत होना, ठीक है। समझो गोदावरी रिवर, कृष्णा रिवर, तीनों को मिला के पढ़ते हैं, ठीक है। इसका सोर्स नासिक महाराष्ट्र, इसका सोर्स महाबलेश्वर महाराष्ट्र, इसका सोर्स ब्रह्मगिरी कर्नाटका। ओ, इसका मतलब कि गोदावरी और कृष्णा ये ऊपर से आ रही है, ऊपर से आ रही है, और कावेरी तो बहुत नीचे में है, इसका मतलब कि कर्नाटका से तो पैदा ही हो रही है ये सोर्स है इसका, इसका मतलब ये महाराष्ट्र से, ये महाराष्ट्र से है, तो पहले गोदावरी होगा फिर कृष्णा होगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो इसका मतलब कि गोदावरी कृष्णा दोनों का सोर्स कहाँ है, महाराष्ट्र में, इसका नासिक में है और इसका महाबलेश्वर में, इतना क्लियर है, ओके। अब बात करो महाराष्ट्र, महाराष्ट्र सोर्स तो यही था दोनों का, okay, number one, number one, so it is your number one point, ठीक है, okay, number one point. Now come to this point number two. अब गोदावरी रिवर महाराष्ट्र निकल के कहाँ जाएगी, ठीक है, ये आपको समझना है।
ठीक है। तो गोदावरी में क्या देखना है, गोदावरी में देखना है कि आपके नासिक से हो रही थी, अब किसके स्टेट में जाएगी, महाराष्ट्र, ये तेलंगाना है। अच्छा इसको एक बार देख लो यहाँ पे, ये तमिलनाडु नहीं है, ये तेलंगाना है, हालांकि दोनों तीन से ही लिखते हैं, ये भी तेलंगाना है एंड दिस इज तमिलनाडु, ठीक है। तो इसको कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। अब देखो मैं बताता हूँ कैसे आपको एग्जाम में सॉल्व करना है। तो महाराष्ट्र, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, दो स्टेट इसमें और ऐड कर लो यार यहाँ पे, एक आपका छत्तीसगढ़ है, विकीपीडिया के अकॉर्डिंग दो स्टेट और है, एक छत्तीसगढ़ है और एक और आपका है यहाँ पे उड़ीसा, ठीक है। सो ये दो स्टेट ऐड कर लिया हमने। तो दिस इज अबाउट गोदावरी। अब गोदावरी को, को दक्षिण गंगा भी कहते हैं and it is the second largest river river of India, ठीक है, ये सेकेंड लार्जेस्ट है, ठीक है। तो गंगा उसके बाद गोदावरी, ये देख लेंगे फैक्ट, ओके। अब बात कर लो, इसे पापीकोंडा नेशनल पार्क से पास करता है। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा कि इसमें से कौन से रिवर है, वो पापीकोंडा से पूछा था उसने। तो कावेरी रिवर देखो, कावेरी रिवर पूछा था कहाँ से पास, देखो कावेरी रिवर तो बहुत नीचे है ना, देखो ये, ये कावेरी है, तो कावेरी स्टार्ट कहाँ से हो रही है, कर्नाटका से, देखो कर्नाटका से, ठीक है, और तमिलनाडु, और तमिलनाडु एंड केरला एंड तमिलनाडु, इस तरीके से कावेरी रिवर फ्लो हो रही है। तो कावेरी रिवर का फ्लो देख लिया। गोदावरी रिवर कहाँ से हो रही है, नासिक महाराष्ट्र से, ठीक है, और फिर उसके बाद तेलंगाना, उसके बाद आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश, फिर बीच में छत्तीसगढ़ भी आ जाएगा एंड देन लास्ट में उड़ीसा में यहाँ से आके अपना ख़त्म, ठीक है। This how it is going. Krishna देख लो, कृष्णा कहाँ, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में ओरिजिनेट हुआ, फिर कर्नाटका, ये कर्नाटका हो गया, तमिल, ये तेलंगाना, यहाँ फिर जाके Telangana and then Andhra Pradesh of course, and this is how it is going, ठीक है। तो ये तीन रिवर का कोर्स देख लिया। अब देख लो यहाँ पे, यहाँ पे नागार्जुना सागर डैम पूछ ले किस रिवर पे है, कृष्णा पे है, ठीक है, ओके। अब एक चीज़ पूछ ले ट्रिब्यूटरी, देखो अब इसकी ट्रिब्यूटरी, इसकी ट्रिब्यूटरी, इसकी तीनों की, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, इसकी बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज हैं, बट एग्जाम के लिए मैं याद कराता हूँ आपको क्या याद रखना है। प्राणहिता, एक क्वेश्चन पूछता है आपसे कि प्राणहिता जो रिवर है it is a tributary of Krishna, Kaveri, Godavari, किसकी है, प्राणहिता इज दी गोदावरी, ठीक है। इंद्रावती गोदावरी, कैसे याद रखोगे बताओ मुझे। इंद्रावती में वी आया है, गोदावरी में वी आया है, तो हो गया इंद्रावती, ठीक है। सबरी एंड मंजीरा, ये आपको रटना पड़ेगा, ठीक है। अगर कोई ट्रिक है तो बहुत अच्छी बात है, मेरे पास तो नहीं है। तो प्राणहिता, इंद्रावती, सबरी, ये चार है आपकी गोदावरी की, इसको चार रखना, बेसिक मिनिमम मैंने दिया है आपको। ट्रिब्यूटरी, क्योंकि यहाँ पे लेफ्ट राइट भी करवाते हैं लोग, मैं लेफ्ट राइट नहीं करा रहा हूँ ताकि कंफ्यूजन कम से कम हो। एंड ट्रिब्यूटरी ऑफ कृष्णा कौन कौन सी है, घाट प्रभा, माल प्रभा, देखो दो पेयर करके देख लो, ठीक है। तो घाट प्रभा, माल प्रभा तो एक पेयर हो गया। तुंगभद्रा एंड भीमा, ठीक है, तुंगभद्रा एंड भीमा, भद्रा एंड भीमा, ठीक है, ये किसका हो गया, ये हो गया आपके कृष्णा का। एंड आपको नाम नहीं लगा भीम, भीम का कनेक्शन महाभारत से है, एंड कृष्णा भी यहाँ पे कृष्णा रिवर हो गई, तो इस तरह के तुंगभद्रा एंड भीमा, इस तरह लग रहे हैं ना कोई मैथोलॉजिकल नेम्स, ठीक है। मालप्रभा, घाट प्रभा, अगेन मैथोलॉजिकल नेम्स लग रहे हैं, हालांकि मैथोलॉजिकल तो ये भी लग रहे हैं, बट इसको देख लो आप, ठीक है। ओके, कृष्ण से कनेक्शन है इसका, ठीक है। एक कोयना रिवर देख लेना, ओके ओके, ये हो गया आपका के फॉर कृष्णा, के फॉर कोयना, इस ये कर रहा है दाइम, तो इसको देख लेना। अब जो कावेरी, कृष्णा कोयना, अब बोलो कावेरी क्यों नहीं, के सही है तो ये ई पे एंड कर रहा है ना, ये ए ए कोयना और कृष्णा आ आ, ठीक है, राइमिंग देख लो। ये देखो सिली लॉजिक लगा के याद करना होगा, ठीक है। इसका सोर्स क्या है, ब्रह्मगिरी हिल, ये कर्नाटका में है, ठीक है। तो ओनली अब पूछ लेगा कौन सी कर्नाटका से है, बोल देगा कृष्णा, नहीं कावेरी इज इन कर्नाटका। तो सबसे पहले गोदावरी, गोदावरी फिर कृष्णा फिर कावेरी, इस तरीके से देखना है। अब ये कर्नाटका फिर तमिल, फिर तेलंगाना, तमिलनाडु फिर केरला। ट्रिब्यूटरी कौन कौन सी, भवानी कबिनी, देखो राइम कर रहा है अगेन, भवानी कबिनी, अमरावती हेमावती, राइम कर रहा है, इन दोनों को करके याद कर लो, ठीक है। And this is about your, आपका ये तीनों रिवर हो गया, Godavari Krishna Kaveri. Okay, now will talk about the coastal rivers. अब कोस्टल रिवर कौन सी रिवर है देख लो। एक लूनी रिवर पूछेगा कहाँ से फ्लो करती है, गुजरात, गुजरात में फ्लो कर रही है। साबरमती अगेन गुजरात में, और कहाँ से कहाँ करती थी हमने देखा था, माही रिवर भी देख लिया था, नर्मदा देख लिया था हमने, ठीक है। नर्मदा किसी किसी बीच करती है, सत, वो कौन कौन सा था आपका, विंध्या सतपुरा के बीच में। ताप्ती रिवर देख लिया था, अंबिका रिवर नहीं देखा है, देख लेना इसको, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर देखो वैतरणी, वैतरना रिवर कहाँ बहती है, महाराष्ट्र। अब देखो गोवा में दो रिवर है, एक, एक मोन्डोरो है, क्या नाम है इसका, हाँ मांडोवी है, एक जुआरी है, ये कहाँ है, गोवा में। And this all are west flowing rivers. कौन सी रिवर है, वेस्ट फ्लो कर रही है। तो एग्जाम में आपसे एक क्वेश्चन ये पूछता है कि ईस्ट फ्लोइंग रिवर कौन सी है और वेस्ट फ्लोइंग रिवर कौन सी है। ऑप्शन में आपसे बोल देगा, दे देगा आपको ब्रह्मपुत्रा, ठीक है। ऑप्शन में आपको दे देगा, दे देगा आ, आ, माही, ठीक है। ऑप्शन दे देगा आपको तापी, तो क्या बोलोगे इसमें वेस्ट फ्लोइंग कौन सी है, माही और तापी, इस तरीके से देखना। अब देखो शत्रुंजी, भद्रा एंड दादर, ये तीनों कहाँ है, गुजरात में, इसको रटना होगा। देखो बेसिक इन्फॉर्मेशन दिया मैंने कंपाइल करके एनसीईआरटी से, ठीक है। अब देखो भारत पूजा, पेरियार एंड पंबा कहाँ है, केरिया, केरला में, पेरियार तो याद हो जाएगा आपको, ठीक है। एंड पलार, पेन्हार एंड वेंगाई, ठीक है, ये आपके तमिलनाडु, वेंगाई तमिलनाडु में, ठीक है। और देखो महानदी तो हमने पहले पढ़ा था, महानदी कहाँ पे है, ठीक है, महानदी कहाँ पे रिवर थी हमारी, ये देखा था ना महानदी रिवर कहाँ गई यार, ये, ये महानदी रिवर छत्तीसगढ़ से निकलती है, हीराकुद डैम बना हुआ है, छत्तीसगढ़ उड़ीसा में जाकर निकल जाती है, ठीक है। तो that's how we saw that. तो महानदी रिवर अगेन कौन सी river, west flowing, east flowing, ठीक है, ओके। सुबर्ण रेखा, दामोदर, दामोदर कैसा बताया था मैंने, दामोदर क्या रिवर था, दामोदर किस रिवर से आके मिलती है बताओ मुझे, कौन सी थी, हुगली रिवर, ठीक है। एंड दामोदर सुबर्ण रेखा किस स्टेट में है, झारखंड। आप स्टेट याद रखो, दामोदर सुबर्ण रेखा झारखंड। ये ब्राह्मणी, बैतरणी, वंशधारा, ऋषिकुल्या, महानदी, ये, ये सब कहाँ है, ये उड़ीसा में है। यहाँ पे कौन सा, कौन सी टर्टल आती है, ऑलिव रिडले टर्टल, ठीक है, है ना, भितरकनिका, ऋषिकुल्या रिवर के माउथ पे बंद है वो बना हुआ, ठीक है। पलार पेन्नार पूछेगा, वेंगाई पूछेगा किसमें, तमिलनाडु।
पेरियार पंबा भारत पूजा कहाँ है? केरला। कर्नाटका में कौन सा है? काली नदी श्रावती। मोंदोरो जुआरी पूछेगा तो गोवा में है। ये सारी वे-, वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स है, इतना ध्यान रख लो, आपका काम हो जाएगा, ठीक है। Now will talk something about the Andaman and Nicobar islands. क्या बात करेंगे समझो। देखो अंडमान निकोबार में दो बार डिवाइड करा हमने, एक अंडमान है एक निकोबार है, दो आइलैंड है। इसके बीच में जो लाइन है उसको कहते हैं 10 डिग्री चैनल। UPSC ने क्वेश्चन पूछा कि अंडमान निकोबार को क्या किसने डिवाइड किया, 10 डिग्री चैनल डिवाइड किया, ठीक है। अब जब 10 डिग्री चैनल पढ़ाई है यार, तो 8 डिग्री चैनल 9 डिग्री चैनल क्यों ना पढ़े? तो 8 डिग्री चैनल क्या कहता है, किसको डिवाइड करता है? मिनिकॉय एंड मालदीव्स को डिवाइड करता है। एंड 9 डिग्री चैनल किसको करता है? Kavaratti and from Minicoy island, ठीक है। तो ये रट लेना इसको, ठीक है। Now north Andaman, middle Andaman, south Andaman and little Andaman, ठीक है। अब पूछेगा कि बैरन आइलैंड आपके अंडमान में है कि निकोबार में है? अंडमान निकोबार आइलैंड में तो है, बट अंडमान में है कि निकोबार में है? तो ये अंडमान में बैरन आइलैंड है। What is Barren Island? Barren Island is the only active volcano in India, ध्यान रख लेंगे, ठीक है। अब पूछेगा डंकन पैसेज जो है वो कहाँ पे है? अंडमान निकोबार में। अब एक और क्वेश्चन कि अंडमान निकोबार में तो है, इज इट इन अंडमान और निकोबार? अंडमान, ठीक है, okay. Now there ask you Great Nicobar कहाँ पड़ता है? ऊपर पड़ता है, नीचे पड़ता है? लास्ट में पड़ता है। एक और चीज़ पूछेगा आपसे कि which is the southern most point of India, that is your Indira point, ठीक है। इंदिरा पॉइंट कहाँ पे? ग्रेट निकोबार में। तो अंडमान एंड निकोबार आइलैंड, तो ये वाला पार्ट देख लिया हमने, it is over. And with this our lecture would have ended, but we have started with rivers ना, तो क्या बच गया हमारा? So we are going to do the mountains now and the physiography of India basically, ठीक है, करते हैं, ठीक है। अब देखो हम लोग वो वाला पार्ट कर लेते हैं। इसके पहले ना मैं बताता हूँ आपको एक चीज़ देख लेते हैं, छोटा सा 5 मिनट का टॉपिक है लेक्स, ठीक है। वर्ल्ड की जो इंपॉर्टेंट लेक्स है मैंने पढ़ा दिया अपने वर्ल्ड मैपिंग में। अब इंडिया के जो इंपॉर्टेंट लेक्स है, UPSC has habit of asking questions from lakes. So this यहाँ 5 मिनट में विल जस्ट सी कि क्या क्या लेक्स हमें देखनी चाहिए। आपको लेक में क्या ध्यान रखना है बताता हूँ आपको, कि आप सिर्फ लेक का लोकेशन ध्यान रखो, ठीक है। अब देखो Wular lake, largest fresh water lake India में कहाँ पे? जम्मू कश्मीर में। अच्छा मैंने अभी जस्ट पढ़ाया, किस रिवर से कनेक्शन है इसका, कौन सा है? झेलम से है, ठीक है, झेलम से है, चलो वेरी वेल। तो ये हो गया आपका डल लेक से झेलम से हो गया, ओके, जम्मू कश्मीर में हो गया काम खत्म। सांबर लेक पूछेगा कहाँ पे? राजस्थान में। धेबर लेक कहाँ है? राजस्थान में, ठीक है। सरदार सरोवर गुजरात, नारायण सरोवर गुजरात, यानी इसमें से सरोवर है दोनों कहाँ पे है? गुजरात में। Lonar lake is in Maharashtra, इसका फीचर क्या है? It is the only meteor lake in India, ठीक है। अब बात करो वेम्बनाड लेक कहाँ पे है? केरला में है। अष्टामुडी लेक केरला में, Ashtamudi lake is a Ramsar site also, ठीक है। Pulicat lake Orissa, sorry Andhra Pradesh, Kolleru lake Andhra Pradesh, Nagarjuna Sagar Andhra Pradesh. अब आप ये सारे इंपॉर्टेंट क्यों हैं? लेक तो सौ, सौ दो सौ ज़्यादा है, लोग पढ़ा भी देते हैं, बट मैंने इंपॉर्टेंट लिए हैं क्यों? क्योंकि UPSC अगर ये सब आपको नहीं पता है ना, then you are not actually generally aware, ठीक है।
सो आंध्र प्रदेश में यू हैव, आंध्र प्रदेश में you have Pulicat lake and then Kolleru lake, then Nagarjuna Sagar lake, all right. And then there is a Kodaikanal. Kodaikanal कहाँ पे है? तमिलनाडु में, नाम से लग रहा है, ओके। नाउ उड़ीसा में if you come, the Chilka lake, of course हमने पढ़ा हुआ Chilka lake. Tell me Chilka lake is it in Montreux record और नॉट? पढ़ाया था मैंने Montreux record, is it in Montreux record और it has been removed और what is the scenario right now, ठीक है। नाउ यूपी में क्या है? Govind Sagar Pant lake. Now why this is important? क्योंकि it is the largest artificial lake in India. Now tell me which is the largest, largest artificial lake in the world? Lake Turkana, कहाँ पे था? अफ्रीका में, ठीक है। And that was in news also, lake Turkana, ठीक है। तो ये हो गया। लोकतक लेक मणिपुर, यहाँ पे क्या मिलता है? फुमड़ी। फुमड़ी क्या होता है? फ्लोटिंग, ठीक है। लोकतक लेक भी हो गया। कंवर लेक कहाँ पे है? ये आपके बिहार में, मियांडरिंग करते हुए यहाँ पे आती है, ठीक है। ऑक्सबो लेक बनाती है, मैं बताया था ऑक्सबो लेक क्या होता है, पढ़ाया था मैंने वर्ल्ड मैप में, ऐसे ऐसे करके मियांडरिंग करके आता है, तो ये एक पार्ट में क्या होता है, लास्ट में अलग ही हो जाता है, ठीक है। ऑक्सबो लेक हो गया। नाउ हिमाचल प्रदेश में क्या है? चंद्रताल लेक, रेणुका लेक, ठीक है, ये मैंने पढ़ाया कहाँ? वेटलैंड में, दोनों आपका वेटलैंड में है, ठीक है। रामसर साइट दोनों के दोनों है, यस। पैंगोंग सो कहाँ पे है ये? पैंगोंग सो कहाँ पे है? इट इज़ इन लद्दाख। यहाँ पे क्या थ्री मूवी शूट हुई थी? अब बताओ, it is a kind of saline lake, ठीक है। मैं कुछ चीज़ें यहाँ पे क्लियर कराता हूँ आपको। It is a kind of saline lake, पहली चीज़, and it is an example of endorheic lake. इसका क्या मतलब है कि इसके पास कोई भी आउटलेट नहीं है, किसी भी समंदर या किसी भी रिवर से नहीं मिलता ये, ये क्लोज्ड है। अब सिंस इट्स क्लोज तो आप बोलोगे अब इसमें पानी कहाँ से आता है? तो आजू बाजू के जो स्ट्रीम्स है ना, पानी लेकर इसमें आते हैं, ठीक है। अब बोलोगे पानी लेकर आया यार तो सलाइन कैसे हो गया? तो जब पानी लेकर आते हैं तो आसपास के माउंटेन जो मिनरल लेकर आते हैं ना, वो मिनरल इसमें डिपॉजिट कर देते हैं। And since it is enclosed, so इसका पानी तो बाहर जा नहीं रहा। सो इनक्लोज मैंने पढ़ाया था आपको कि सैलिनिटी इनक्लोज की बड़ी हाई होती है क्योंकि इसमें एवापोरेशन ज़्यादा हो पाता है। सो सिंस ये इनक्लोज था तो सारा का सारा पानी निकल गया, ये मिनरल रह गया, and that's why it became salty, saline बन गया, ठीक है। बाकी सब तो देख लिया हमने, आपका ये खत्म हो गया। इंपॉर्टेंट ये ध्यान रखने वाला कि Pulicat lake, Kolleru lake, already Kolleru पे क्वेश्चन पूछ चुकी है UPSC, ठीक है। पुलिकट लेक ये सब कहाँ है? आंध्र प्रदेश में। नागार्जुना सागर आंध्र प्रदेश। नागार्जुना सागर है, मैंने जस्ट पढ़ाया आपको कि किस रिवर के ऊपर है, आपकी कृष्णा रिवर के ऊपर है, ठीक है। हो गया बात, काम खत्म। और अब आते हैं हम लोग फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया में, ठीक है। अब फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया क्या देखना है यहाँ पे, देखना है कि इंडिया को हमने कितने पार्ट में हमने डिवाइड कर रखा है basically, okay. Give me a second.
यस, सी, पहला हिमालय, देन यहाँ पे आपका ये इस तरीके से नीचे आएंगे, यहाँ पे कच्छ है, ठीक है, राजस्थान वाला डेजर्ट है, ये कठियावाड़ है, ठीक है, अगेन ये आपके वो हो गया, ये मरुस्थल, इसको डेजर्ट बोलते हैं। देन ये आपका ये सारा कोस्टल प्लेन है, ये पूरा वो ग्रीन वाला जो पार्ट है, ये गुजरात प्लेन है, ये कोंकण प्लेन है, ये केरला प्लेन है। प्लेन का मतलब क्या कि कोस्ट में जो बना हुआ प्लेन है ना, प्लेन डिपॉजिट से बना हुआ है, ठीक है, okay. This part is a peninsula plateau, सबसे ज़्यादा मिनरल आपके यहाँ पे मिलते हैं। मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहा हूँ क्योंकि वो हम लोग इंडियन geography में डिस्कस कभी और करेंगे। अभी आप समझो कि हमें कम से कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा आउटपुट निकालना है, तो ये पेनिनसुला प्लेटू है, यहाँ पे सारे मिनरल्स मिलेंगे आपको, ठीक है। इसी पेनिनसुला प्लेटू का एक एक्सटेंशन है यहाँ पे, दैट इज़ योर मेघालय। तो यहाँ पे तीन माउंटेन हम पढ़ेंगे, गारो, खासी, जयंतिया। तो आपको लगेगा कि ये तो हिमालय का एक्सटेंशन है, नहीं, ये आपके पेनिनसुला प्लेटू का ही है, ठीक है, ओके। ये आपको छोटा नागपुर प्लेटू भी यहीं पे आ जाएगा, ठीक है। सारे मिनरल्स, कोल वगैरह यहीं पे मिलेंगे आपको, ठीक है। ये मालवा, मालवा प्लेटू, फिर यहाँ पे आपका ये कौन सा, ये बीच से नर्मदा रिवर बहती है, ठीक है, विंध्या सतपुरा हो गया, and this is your Gangetic plain, and यहाँ पे आपका इंडस, गैंजेटिक और ये ब्रह्मपुत्रा। तो इसको बोलते हैं I G P, I G P value, I G P plain, Indus Ganga, Ganga Indus plain, Gangetic plain and Brahmaputra plain. अब ये प्लेन का मतलब क्या है मैं समझाऊंगा आपको। फिर यहाँ पे ईस्टर्न हिमालय, ये पूर्वांचल, पूर्वांचल हिमालय, ठीक है, पूर्वांचल बोलते हैं इसको, ठीक है। एंड बस इसको डिटेल में पढ़ लेंगे, इसको डिटेल में पढ़ेंगे, इसको डिटेल में पढ़ेंगे और इसको डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। सबको जूम आउट करके देख लेंगे, जूम इन करके देख लेंगे, ठीक है, ओके। अब कुछ बेसिक समझो, ये मैंने पढ़ा है हिमालय, इसके हिमालय के रेंजेस हैं ये सारे, ठीक है। ये ग्रेट प्लेन्स है, ये सेंट्रल हिल है, ये पेनिनसुला प्लेटू है, ये डेजर्ट है, ये पूर्वांचल हिमालय से देख लिया, ये सारे के सारे कोस्टल है, देख लिया। अब हम लोग वन बाय वन करके डिटेल बात करेंगे, व्हाट इज़ हिमालय, ठीक है, व्हाट अबाउट हिमालय के बाद बात करेंगे हम लोग central hills and southern hills, and then we'll talk about Purvanchal Himalayas and some basics and some passes, and then we are over with this, ठीक है। सो ओके, चलो हिमालय देखो भाई, हिमालय में क्या देखो, देखो हिमालय के तीन पार्ट है, trans Himalayas, greater Himalayas, lesser Himalayas and Shivalik. तो हिमालय के चार पार्ट में हिमालय बना, ठीक है। रेंजेस के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ मैं, मैं हिमालय के चार लेयर्स के बारे में बात कर रहा हूँ, चार टाइप्स ऑफ हिमालयस हैं, ठीक है। अब ये चार टाइप्स क्यों हैं? क्योंकि मा-, ये जो इंडियन प्लेट था हमारा, ये यूरेशियन प्लेट है, ये इंडियन प्लेट है, ये ऐसे मूव कर रहा था। जैसे मान लो फर्स्ट राउंड में मूव करा तो यहाँ फोल्डिंग हो गई, जब फोल्डिंग हुई तो जो पहला रेंज ऑफ माउंटेन बना, पहला माउंटेन जो बना, दैट इज योर, वो आपका पहला माउंटेन हो गया। देन सेकेंड राउंड में फोल्डिंग हुई, हर एज में ये टेक्टोनिक मूवमेंट हुआ, जब जब मूवमेंट हुआ, जब जब कोलिजन हुआ, तब तब क्या हुआ, what happened, there is a layer of mountain which is formed, ठीक है। अब मुझे बताओ कि क्या प्रेजेंट डेट में भी फोल्डिंग हो रही है? यस हो रही है। And since the folding is still going on, can I say that कि the height of Himalaya is still increasing? Okay, so there are two types of forces which are acting. One is your endogenetic forces, लिख दूं क्या मैं यहाँ पे? Okay, there are two types of forces which are acting, one is your endogenetic forces and another one is your exogenetic forces. मतलब क्या समझो, एंडो का मतलब वो फोर्स होता है जो माउंटेन की हाइट को इंक्रीज करेगा, एक्सोजेनेटिक फोर्सेस वो होते हैं जो माउंटेन की हाइट को, को डिक्रीज करेंगे। क्या मतलब है? एंडो मतलब कि अंदर से फोर्स लग रहा है, ठीक है। मान लो कि माउंटेन की टेक्टोनिक मूवमेंट से फोल्डिंग हो गई, तो फोल्डिंग से क्या होगा, ये फोल्ड करते करते इसकी हाइट बढ़ेगी। एक्सो का मतलब क्या है, मान लो कि रिवर ने इरोजन कर दिया, विंड ने इरोजन कर दिया, एक्सटर्नल फोर्सेस लग रहे हैं, they will reduce the height of the mountain. पहले ज़्यादा था, फिर कम हो गया, फिर कम हो गया, फिर कम हो गया। दैट इज वाई हिमालय का साइज अभी इंक्रीज हो रहा है कि डिक्रीज हो रहा है? क्या हिमालय पे इरोजन हो नहीं रहा है? आप बोलोगे इरोजन तो होता है, बट इरोजन के साथ साथ उसमें अपलिफ्टमेंट भी हो रही है, क्योंकि प्लेट अभी स्टिल मूव कर रहा है। अरावली हाउएवर, अरावली तो बहुत नीचे चला गया। दिल्ली में जो हमारा वो है, आप देखते हो, अ, रायसीना हिल्स, वो तो फ्लैट है। क्यों? क्योंकि वो विद मतलब ये millions of years, lakhs of years से क्या हो गया, वो ये एजेंट ने उनको फ्लैट कर दिया, ठीक है। तो वो भी अपलिफ्ट होना रुक गया है, तो उसकी endogenetic forces is less as compare to the exogenetic forces, ये डोमिनेट कर गए। तो ये बेसिक समझ आइए आपको। सो, अभी जो हिमालय देख रहे हैं हम लोग कि हर एक सब्सिक्वेंट एज में लिफ्टिंग हुई, तो दैट इज वाई ये चार लेयर्स बन गए आपके हिमालय के, ट्रांस, ग्रेटर, शील्ड। अब टॉप टू बॉटम जाएंगे तो क्या होगी, एज बढ़ेगी घटेगी बताओ? ये सबसे पुराना है, ये उससे भी कम पुराना है, उससे शिवालिक सबसे लेटेस्ट है, ठीक है। इस तरीके से ये, ये हमने रेंज बनाया, ठीक है, ओके। तो अब देख लो यहाँ पे हमने जो बनाया ये वाला, ये ब्लैक वाला शिवालिक है, ठीक है, ठीक है, शिवालिक हो गया, और ये उसके ऊपर वाला ये लेसर हो गया, and then there is your, ये आपका क्या कहते हैं, ये वाला आपका जो है ट्रांस हिमालय हो गया। ट्रांस हिमालय पूछेगा कौन कौन से रेंजेस आएंगे, तो काराकोरम, लद्दाख एंड जास्कार, ठीक है। काराकोरम रेंज का सबसे ऊपर ऊंचा पीक कौन है, के टू, ठीक है। ट्रांस, ट्रांस हिमालय में के टू पीक आता है, ठीक है, ये हो गया। अब बात करो नंगा पर्वत है, ठीक है, मसूरी रेंज है, कुमाऊं रेंज है, ठीक है। ये सारे आपको समझने हैं किस किस स्टेट में, मसूरी, कुमाऊं, यूपी। एक यहाँ पे आपका ये भी आता है, अ, गढ़वाल रेंज भी आता है, तो वो भी आपके उत्तराखंड में आ जाएगा, यूपी नहीं उत्तराखंड में, ठीक है। पीर पांजल जम्मू कश्मीर हिमाचल, धौलाधार जो है जम्मू कश्मीर हिमाचल। अब पीर पांजल धौलांधर, धौलांधर जो है, धौलाधार जो है, ये लेसर हिमालय का पार्ट है। तो हमने क्या देखा कि ट्रांस हिमालय का पार्ट काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, लेसर हिमालय का पार्ट क्या है, पीर पांजल, धौलाधार, ठीक है। ये आपका पीर पांजल, ये धौलाधार है, ठीक है। अब ये मसूरी, कुमाऊं, ठीक है, ये सब लेसर हिमालय में चला जाएगा आपका, ये महाभारत वाला ये सब। And then there is your greater Himalaya भी आएगा आपका, ठीक है। सॉरी, एक बार ये क्रॉस चेक कर लेना आप, ठीक है, जैसा मुझे स्लिप ऑफ माइंड हो रहा है ये वाला कि मसूरी रेंज और कुमाऊं रेंज आपके किस हिमालय का पार्ट है, ठीक है, एक बार क्रॉस चेक कर लेना, ओके। अच्छा, अब ये हमने देख लिया ट्रांस ग्रेटर देख लिया, शिवालिक देखो। अब शिवालिक कौन सा है, ये ब्लैक वाली लाइन जो है ना, ये शिवालिक रेंजेस है। शिवालिक रेंज सबसे लोअर बाउंड्री है, इसके नीचे फिर क्या हो जाता है आपका, ये इसके जस्ट बाउंड्री पे कौन क्या होता है आपका, ये प्लेन स्टार्ट हो जाता है, ठीक है, ओके।
अब बात करते हैं, ये अरावली रेंज है, तो ये कहाँ से कहाँ, हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान, गुजरात, ये यहाँ से यहाँ जाएगी, ठीक है, ओके। तो ये बेसिक आइडिया लिया हमने। अब इंपॉर्टेंट बात समझो कि जो ट्रांस हिमालय आपका बना है ये ओशन कॉन्टिनेंट कन्वर्जन से बना है, ठीक है, और ये जो आपका बाकी सारे जो रेंजेस बने हैं ये कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंट, ये बाकी तीन रेंजेस जो हैं ये कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंट कन्वर्जन से बने हैं, मतलब कि Indian plate with the Eurasian plate, ठीक है। अब ये डिटेल में कहाँ पढ़ेंगे, Indian geography में पढ़ेंगे, ठीक है, ओके। अब सेंट्रल हिल में देख लो, आ जाओ, विंध्या, ठीक है, सतपुरा, ठीक है, ओके। अब ये आपका ग्रीन वाला जो है सतपुरा रेंज है, सतपुरा रेंज है, इसमें कौन कौन से, महादेव, धूपगढ़ पूछेगा कहाँ पे, सतपुरा में है, ठीक है। मैकाल रेंज पढ़ा था, मैकाल रेंज से क्या निकलता है बताओ मुझे, ठीक है, ये सब कहाँ हो गया, सतपुरा में हो गया। अब एग्जाम में क्या question, Rajmahal hill and Ramgarh hill कहाँ पे, झारखंड में, ये ध्यान रखना है, किस जगह पे, झारखंड में, इतना ध्यान रख लेंगे, ठीक है। अजंता हिल महाराष्ट्र, बालाघाट महाराष्ट्र, हरिश्चंद्र महाराष्ट्र, यहाँ पे सातमाला लिखा हुआ है, ये भी महाराष्ट्र, ये चारों महाराष्ट्र में, ठीक है। गिर रेंज गुजरात, गिरमार गुजरात, राजपीपला आपके गुजरात, ठीक है, और यहाँ गुरु शिखर आपका राजस्थान, माउंट आबू गुजरात राजस्थान, ये सारे अरावली रेंज में है, ठीक है, ये क्लियर हो गया, ठीक है, ओके। बेसिक देख लिया हमने यहाँ पे। अब हमने ऑब्वियसली देखा था कि ऊपर विंध्यास है, सतपुरा नीचे, बीच से कौन सी रिवर बहेगी, नर्मदा रिवर बहेगी, नर्मदा रिवर बहेगी, ठीक है। विंध्या से एक रिवर निकल जाएगी, एक सतपुरा रिवर निकल जाएगी, ठीक है, ओके। अब आ जाओ पूर्वांचल हिमालय, हिमालय जो कि इस पार्ट ने पूर्वांचल हिमालय, ठीक है। अब ये देख लो कि यहाँ पे जो हिल है गारो खासी जयंतिया, ये हिमालय का पार्ट नहीं है, वेरी इंपॉर्टेंट। किसका पार्ट है, it is part of the Karbi Anglong plateau, that is a peninsula plateau, ये ध्यान रखेंगे, ओके। तो ये एक एक फैक्ट एग्जाम के लिए ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। और क्या ध्यान रखेंगे, पटकाई बम, नागा हिल्स, ठीक है, एंड मीजो हिल्स, ठीक है। ये इस, इस वे में टॉप टू बॉटम अरेंज कर सकते हो आप, एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया तो, ठीक है। तो इस तरीके से टॉप टू बॉटम देख लो, पूर्वांचल नेफा में मतलब पटकाई बम, नागा हिल्स, मणिपुर हिल्स, फिर मीजो हिल्स, ठीक है। उसके बाद जाके आपका ये आपका हो गया। अब देखो, अब यहाँ पे एक चीज़ समझो कि आपसे पूछेगा कि अरुणाचल में क्या क्या है, तो Dafla hills, Miri hills, Aboro hills, Mishmi hill और पटकई बम, ये चारों कहाँ पे है, अरुणाचल में है। ये एग्जाम में ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। अब और फैक्ट ध्यान रखो यहाँ पे, नंगा पर्वत से लेके नामचा बरवा तक, ठीक है, ये एक्सटेंशन है, नंगा पर्वत से लेके नामचा बरवा तक। देखो ना यहाँ पे कहाँ गया, नंगा पर्वत से लेके नामचा बरवा तक ये एक्सटेंशन है हिमालय का, ठीक है, देख लिया हमने, ठीक है, ओके, कहाँ गया, हम्म। अब नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट क्या है हिमालय का, पामीर नॉट, एग्जाम में एक एमसीक्यू बन सकता है, ठीक है। कुनलुन शान आपका इधर है, चाइना से आ रहा है, अफगान वाला यहाँ पे आपका है, हिंदू कुश माउंटेन और हिमालय, ये तीनों यहीं से निकलता है। पामीर नॉट सबसे हाईएस्ट पॉइंट हो गया ये, ठीक है, no sorry northern most point हो गया इसका, हाईएस्ट नहीं नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट है। कश्मीर वैली देखो, कश्मीर वैली पूछेगा किस किस के बीच में है, ट्रांस हिमालय एंड लेसर हिमालय, देखो ना यहाँ पे देखो, खुल जा भाई, ठीक है। तो ट्रांस हिमालयज और ये आपका लेसर हिमालय के बीच में क्या है, कश्मीर वैली तो है, ठीक है, ओके।
बस हो गया। जो डिटेल और बात करेंगे, डिटेल बात कर लेंगे हम जब इंडियन, इंडियन geography जब पढ़ाऊंगा मैं आपको इंडियन फिजियोग्राफी, तो बता दूंगा डिटेल में, ठीक है। अब पासेस देख लो, पासेस देखो, पासेस तो बहुत सारे हैं, सब पढ़ सकते नहीं है, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैं हाईलाइट कर देता हूँ, आप उसको पढ़ लेना। देखो एक लीपू लेक देख लेना, शिपकिला से क्या होता है, कौन सी रिवर इंटर करती है बताओ मुझे, सतलज रिवर इंटर करती है, एक चीज़ देख लेना। रोहतांग पास, कुल्लू स्पीति वैली, यहाँ से हमने अटल टनल बनाया तो इंपॉर्टेंट हो जाता है ये, ठीक है। और जोजिला टनल बनाया यहाँ से हमने, कश्मीर लद्दाख कनेक्ट करती है, ठीक है। बुर्जील पास इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजिक स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट है, सो श्रीनगर और गिलगिट को कनेक्ट करता है। गिलगिट में क्या बना है, गिलगिट से, गिलगिट बल्तिस्तान रीजन से क्या होता है, पीओके, यहाँ से क्या पास कर रहा है आपका, क्या पास कर रहा है बताओ मुझे, यहाँ से आपका चाइना का belt and road initiative pass करता है, ठीक है, हो गया। नाउ बारालाचा, बारालाचा ग्लेशियर से क्या निकलता था बताओ मुझे कमेंट बॉक्स में, पढ़ाई जस्ट मैंने, ठीक है। शिपकिला बता दिया, शिपकिला से कौन इंटर करता है, देख लिया सत-, सतलज इंटर इंडिया। एंड उसके बाद लीपू लेक देख लेना, लीपू लेक थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है कि it's a tri junction of UK, Nepal and Tibet. And Nathula Sikkim में है, एंड जलेपला सिक्किम में, सिक्किम में सबसे ज़्यादा पास नंबर ऑफ पासेस सिक्किम में, ठीक है। अब कुछ पासेस देख लो जो कि आपके पेनिनसुला प्लेटू में है, ठीक है। एक पास हो गया आपका सतपुरा में, उसको बोलते हैं खांडवा गैप। पूछ ले खांडवा गैप कहाँ पे है, खांडवा गैप तो सतपुरा में है। एक है थालघाट और बोरघाट महाराष्ट्र में, एक और है पालघाट जो कि आपके तमिलनाडु में है, इसको, इसको पलक्कड़ गैप भी बोलते हैं, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, पलक्कड़ गैप भी बोलते हैं, ठीक है, हो गया। बस इतना देख लो ऊपर ऊपर से, और हमारा यहाँ पे काम खत्म हो गया, ठीक है। सो INDIAN Mapping के लिए जितना किया जा सकता था मैंने करवा दिया। अब कुछ से मिस्टेक रह गई या कुछ चीज़ें रह गई तो उसको हमें ध्यान, मतलब कि देखो मिस्टेक रहे तो ऑब्वियसली पॉइंट आउट करो, कोई दिक्कत नहीं है। इतना फैक्ट बेस्ड है तो कुछ ना कुछ हो सकता है कि स्लिप ऑफ टंग हो गया हो, रिसर्च करने में कुछ ऊपर नीचे हो गया, क्योंकि मल्टीपल रिसर्च का, रिसर्च का सोर्सेस होता है। चैट जीपीटी भी गलत बताता है कभी कभी तो, ठीक है। So that is a thing, कुछ होता है देख लेंगे, बट 99.9% में श्योरिटी है कि फैक्ट्स में कुछ भी गलत नहीं होगा, बट फिर भी अगर स्लिप ऑफ टंग हुआ है तो I apologise. Now coming to the main point कि क्या करना है, पांच बार रिवाइज करना है, जिस तरीके से मैंने पढ़ा है उस, उसी फॉर्मेट में रिवाइज करना है, एंड इससे ज़्यादा कुछ करने की मैपिंग में ज़रूरत नहीं है। करा हुआ है तो रिवाइज कर लेना, अगर नहीं किया है अभी तक कुछ भी तो मैपिंग के लिए कुछ भी मत करना, क्योंकि एग्जाम तक याद नहीं रहने वाला इसके अलावा कुछ भी। एग्जाम में अगर यही याद कर लोगे ना तो this is I can give you the guarantee कि एग्जाम में इतना ही याद नहीं रहेगा आपको, और अगर इसको याद कर लिया then trust me you are much much ahead of the race, ठीक है। ये देखने में ईजी लग रहा है आपको, बट इसको याद कर लिया, ईजी मैंने बनाया है इसको, लेकिन इसको याद कर लिया ना then you are much much ahead of the race. अरे आपने क्या नहीं किया, इंडस कर लिया, इंडस के सारी ट्रिब्यूटरीज पढ़ ली, गंगा के सारी ट्रिब्यूटरीज पढ़ ली, ठीक है, यमुना के सब का सब कुछ पढ़ लिया, यमुना का सारा कुछ पढ़ लिया आपने, ब्रह्मपुत्रा का सब कुछ पढ़ लिया यार, सारी पेनिनसुला रिवर, नर्मदा, तापी, क्या बचा क्या है इसमें यार, सारा एनसीईआरटी सब कुछ करा दिया, nothing is left. So I am telling you it is more than comprehensive in itself, so just let it be and give your best and trust me, revision के साथ साथ इसको करना, एंड दिस इज ओवर। तो हमारी मैपिंग सीरीज में हमने क्या क्या लिया, आईआर लिया, प्लेसेस इन न्यूज़ लिया, then we talked about the world, world mapping, and then we'll talked about the INDIAN Mapping.
ठीक है, ये चार लेक्चर है, मैंने इसको निपटा दिया and this is your I R and mapping is over. ये मेरे लेक्चर में सीरीज में नहीं था and that's why our schedule is delayed, but I will try to overwork and एक मई से हमारा इकोनॉमी स्टार्ट होगा, ठीक है। Okay, so I meet you in the next lecture which will be of your C SAT. Okay, okay, all right, take care, bye bye, God speed.